एक दिन तुम तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड्स के साथ ऐसे ही मस्ती मजाक कर रहे हो, अपने स्कूल गए हो, मस्त आराम से अपनी जिंदगी जी रहे हो, लेकिन बीच में कुछ अजीब सा हो जाता है। तुम और तुम्हारे दोस्त एक अजीब से गेम में फंस जाते हो, जहां पे तुम्हें यह मालूम पड़ता है कि तुम पांच दोस्तों में से कोई तो एक ऐसा इंसान है जिसने तुम लोग को बेच दिया है एक डीमन को, और वो डीमन अब लिटरली तुम्हारे जान के साथ खेलने वाला है। और यहाँ से निकलने का बस एक ही तरीका है कि तुम पांचों को एक साथ मिलकर सारे के सारे गेम्स को क्लियर करना है। और अब इस लाइफ एंड डेथ वाले गेम के बीच में तुम किसके ऊपर भरोसा करोगे और किसको अपना दोस्त मानोगे? क्या तुम जिसे अपना दोस्त मानते हो वो सच में तुम्हारा दोस्त है कि एक डीमन का ही दोस्त है, वो तुम्हारा नहीं हो सकता है वो? तो अब जानने के लिए हम लोग देखेंगे इस नए वाले एनिमे को, जिसको मैं आज आप लोग के लिए पूरा कवर करने वाला हूं। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाते हैं कि बहुत सारे पंख गिर रहे होते हैं, उसमें से अजीब सा एनिमेशन होता है, पत्ते वत्ते गिरे होते हैं और हमारा जो मेन कैरेक्टर होता है वो स्माइल करता है। इसके बाद हमें दिखाते हैं कि एक बंदा साइकिल चला के बड़ी मेहनत कर रहा होता है, वो एक हाई स्कूल स्टूडेंट होता है। वो एक अंकल के पास जाके उनको न्यूज़पेपर बेचता है और अंकल कहते हैं कि बेटा तुम कितना काम करो, कितनी मेहनत करो, ये लो तुम जरा जूस पी लो। उसके बाद वो कहता है कि अरे असल में अंकल मुझे सेवेंटी थाउजेंड येन चाहिए मेरे स्कूल ट्रिप के लिए और मेरे पास इतने पैसे नहीं है, तो इसीलिए मैं इन सबको जोड़ने के लिए मेहनत कर रहा हूँ। तो अंकल बोलते बाप रे सेवेंटी थाउजेंड तो बहुत बड़ा अमाउंट होता है बेटा, तुम ये कैसे करोगे? तो वो कहता है मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, मैंने और मेरे सब दोस्तों ने वादा किया कि हम लोग मिलकर जाएंगे इस स्कूल ट्रिप पे। फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं कि स्कूल में ये लोग जाते हैं, यहाँ पे सब इसके दोस्त लोग मिलते हैं। येलो बॉय होता है जो कि बोलता है ब्रो अगर तुझे सेवेंटी थाउजेंड चाहिए तो तू मुझसे मांग लेना, मेरे डैड तो बहुत अमीर है और मैं ये पैसे तुझे आराम से दे दूंगा, मुझे फर्क भी नहीं पड़ता। तो वो कहता है नहीं नहीं यार, मुझे मेरे पैसे खुद से कमाने हैं। इतने में यहाँ पे आती है ये क्यूट वाली बंदी, यहाँ पे आके इनसे कहती है कि ओए सबके सामने अपने पैसों का राप झाड़ना बंद कर दे। मीनवाइल यहाँ पे चश्मिश बॉय आता है और ब्राउन गर्ल आती है। ये बंदी को ब्राउन गर्ल मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसके बाल ब्राउन कलर के हैं। और यहाँ पे येलो बॉय बोलता है कि चलो अभी मेरे सब दोस्त लोग यहाँ पे आ चुके हैं और अब हम सब मिलकर इस स्कूल ट्रिप पे जाएंगे। सब लोग इसमें बहुत खुश होते हैं और हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है चलो यार ये अच्छी बात है कि मेरे सारे के सारे दोस्त यहाँ पे है। तो सबका इंट्रोडक्शन होगा। यहाँ पे हमारा मेन कैरेक्टर है, येलो बॉय है, ब्राउन गर्ल है, क्यूट गर्ल है और तो और हमारा चश्मिश बॉय है। ये सबकी दोस्ती मुझे बहुत अच्छी लग रही है। आई होप कि इनकी दोस्ती के बीच में दरार ना आए, है ना? चलिए देखते रहते हैं। इसके बाद इनका टीचर यहाँ पे आता है, बोलता है बच्चों तुमने बहुत अच्छा मेहनत किया और सबने अपने पैसे कलेक्ट करके रखे थे, लेकिन गलती से जो तुमने दो मिलियन येन सबने मिलकर कलेक्ट किए थे वो चोरी हो चुके हैं और ये किसने चोरी किया ये हमें नहीं पता। तभी हमारी क्यूट गर्ल कहती है कि देखो जैसे कि मैं स्कूल की रिप्रेजेंटेटिव हूँ, मतलब क्लास की, मैंने सारे के सारे पैसे मेरे कबर्ड में रखे हुए थे, लेकिन किसी ने मेरे लॉकर को लूट लिया और मुझे नहीं पता किसने ये किया है, तो मैं आप सबसे माफी मांगती हूँ। ये बात सुनकर सब लोग कहते हैं कि ऐसा कैसे हो गया, किसने चोरी किया होगा, चलो उसी बंदे चोरी किया होगा जिसके पास पैसों की कमी है। ऐसा बोल के सब लोग हमारे मेन कैरेक्टर बस देख रहे होते हैं। फिर हमें ये मालूम पड़ता है कि दो तीन दिन बीत जाते हैं और स्कूल के बाद सारे के सारे दोस्त लोग स्कूल तो आ रहे होते हैं, लेकिन वो येलो बॉय और तो और क्यूट गर्ल स्कूल नहीं आते एक दो दिन के लिए। फिर हमें दिखाते हैं कि रात के टाइम पे हमारा मेन कैरेक्टर ऐसे ही रोज के साथ कुछ ना कुछ कटिंग कर रहा होता है उन्हें बेचने के लिए। फिर वो बोलता है यार मैं थक गया, अब मैं क्या करूं। इतने में उसके डोर पे नॉक होता है। जैसे वो डोर खोलता है तो उसे दिखता है कि सामने एक लेटर पड़ा होता है जिसपे लिखा होता है क्यूट गर्ल ने उसको बुलाया है स्कूल के पास। फिर वो भाग भाग के जाता है, देखता है कि असल में क्यूट गर्ल उसको स्कूल के पास क्यों बुला रही है। ऐसा वो भाग के देखता है तो वहां पे उसके चारों दोस्त खड़े होते हैं और वो लोग कहते हैं भाई तूने कितना लेट किया, तूने हम लोग को यहाँ पे बुलाया और तू खुद नहीं आया। तो ये बोलता है मैंने तुम लोग को बुलाया, ऐसा कौन कह रहा है? तुम लोगों ने मुझे यहाँ पे बुलाया। तो क्यूट गर्ल कहती है देखो हम सबको तुम्हारे नाम का लेटर मिला कि तुमने हम लोग को यहाँ पे बुलाया। तो ये लोग यहाँ पे खड़े होते बोलते हैं ऐसा कैसे हो सकता है? इतने में हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर हमला होता है टेजर से और वो बेहोश होकर गिरने लगता है और हमारे चारों के चारों दोस्तों के ऊपर भी हमला होना स्टार्ट होता है। फिर इसके बाद जब इनकी नींद खुलने वाली होती है तभी हमारे मेन कैरेक्टर को सपना आता है कि वो उसके दादाजी के साथ ऐसी वॉक कर रहा होता है, जहाँ पे उसके दादाजी उससे कहते हैं कि बेटा दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज पैसा होता है, पैसा। और उसको उसकी मॉम की बात याद आती है जहाँ पे उसकी मॉम उससे कहती है पैसा सबसे इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट तुम्हारे दोस्त। फिर हमारे हीरो के आंखों से आंसू निकल रहे होते हैं और वो अपनी नींद से उठता है। तो वो देखता है कि उसके सारे दोस्त लोग उसके आसपास ही होते हैं, लेकिन ये लोग एक व्हाइट कलर के रूम के अंदर बंद होते हैं जहां पे एक डोर खुलता है और उसमें से निकलता है एक ये बच्चों जैसा दिखने वाला कार्टूनी कैरेक्टर जिसका नाम होता है मानेबू। अब मानेबू जो है वो असल में बच्चों के कार्टून में आने वाला एक कैरेक्टर जो कि उनसे उनका ट्रेजर चोरी करके भागता है, मतलब उनकी सबसे स्पेशल चीज ये चोरी करके भागता रहता है। तो यहाँ पे आके बोलता है कि वेलकम टू माय वर्ल्ड, आज मैं तुम लोग के साथ एक सिंपल सा गेम खेलने वाला हूँ और तो और इस गेम को जैसे तुम लोग क्लियर करोगे वैसे ही तुम लोग को 20 मिलियन येन मिल जाएंगे और यहाँ पे तुम एक एक गेम क्लियर करके दो दो मिलियन येन जीत सकते हो और इन टोटल तुम यहाँ पे लगभग 20 मिलियन येन तक कमा सकते हो। तो भाई तुम लोग तुम्हारा जो तुम्हें डेप्थ लगा हुआ है कर्जा वो तुम उतार सकते हो। सब लोग बोलते हैं कर्जा हमारे ऊपर तो कर्जा नहीं है। तभी ये मानेबू कहता है कि तुम में से एक बंदे के ऊपर 20 मिलियन येन का कर्जा है और उसी को चुकाने के लिए उसने तुम पांचों को इस गेम में खींच के लेके आ गया है। ये सब सुन के हमारे मेन कैरेक्टर गुस्सा आता है और वो माने को पकड़ के बोलता है कि है तुम क्या बात कर रहे हो? तो वो कहता है मैं जो कह रहा हूँ वो सच है। इतने में येलो वो इसको दूर करता है और चश्मे को जाके बोलता है तुम ये क्या बात कर रहे हो और अगर हमने ये गेम कंप्लीट करा तो हम लोग को बीस मिलियन येन मिल जाएंगे, तुम तो एक नंबर के झूठे हो और तो तुमने हम लोग की किडनैपिंग की, ये सब सही चीज नहीं है। तभी वो बोलता है किडनैपिंग? ना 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 बेटा, किडनैपिंग नहीं की है मैंने, तुम लोगों ने यहाँ पे एंट्री ली, तुम में से ही एक बंदे ने हमें दो मिलियन येन दिया और कहा कि तुम लोग एंट्री फी पे कर रहे हो, तो भाई तुम्हारी किडनैपिंग नहीं हुई है समझे, तुम्हारे में से एक बंदे तुम्हारे सबका नाम लिखा और हमसे कहा कि भाई अब हमारा एंट्री फी ले लो और आप हमारे साथ ये गेम खेल सकते हो, तो तुम मुझे ऐसा नहीं बोल सकते मैं तुम्हारा किडनैपिंग किया है। अब ये सुनकर सब लोग को शौक पड़ता है, वो लोग बोलते हैं जो दो मिलियन येन हमारे स्कूल से गायब होते हैं वो किसी बंदे ने यहाँ पे दिए, मतलब हम पांचों में से ही वो बंदा जिसने वो पैसे चोरी किए थे, ये क्या हो सकता है भाई। फिर वो कहता है कि हर गेम के बाद तुम लोग में पैसे इवनली बटेंगे, तो अगर जो बीस मिलियन येन का तुम्हारे ऊपर डेप्थ है उसके तुम लोग को एक एक बंदे को चार मिलियन येन कमाना पड़ेगा, तो ही वो बीस मिलियन येन एक साथ निकल पाएगा। फिर हमारा मानेबू इनसे कहता है कि अगर तुम लोग हार गए तो तुम लोग का डेप्थ और इंक्रीज नहीं होगा, लेकिन हाँ अगर तुम लोग नहीं खेलोगे तो तुम्हारे ऊपर जो तुम्हारे डेप्थ पड़ने वाले हैं वो भी नहीं बढ़ेंगे, मतलब तुम लोग के ऊपर बीस लाख का तो कर्जा है, तुम गेम खेल खेल के तुम्हारा कर्जा निकाल सकते हो, लेकिन अगर तुम्हें नहीं खेलना तो मत खेलो, लेकिन हाँ उसके बाद तुम्हारे लाइफ में कुछ चेंजेस नहीं होने वाले, तुम्हें वो कर्जा भरना ही पड़ेगा। तो मैं तुम्हें पांच मिनट देता हूँ, तुम लोग आराम से सोचो। फिर ये सब इनके दोस्त लोग बैठते हैं, बैठ के लोग सोचना स्टार्ट करते हैं इनको क्या करना चाहिए। ये लोग कहते हैं सबसे पहले हमें ये सोचना चाहिए कि हमारे ऊपर से किसके ऊपर कर्जा है। तभी हमारा हीरो इनको रोकता है, कहता है कि हमें ये सोचने की जरूरत नहीं है, हम सब लोग दोस्त और हम लोग मिलकर इसका कर्जा निकालेंगे जिसके भी ऊपर एक कर्जा हो। फिर लोग कहते हैं ठीक है हम लोग खेलना स्टार्ट कर रहे हैं। वेल, इतने में हमारा घूम के आता है माने और बोलता है आह क्या तुम तुम्हारे दोस्तों के ऊपर शक कर रहे हो हमारे मेन कैरेक्टर, ऐसी बात है गेम तो अब तक शुरू हुआ भी नहीं और तुम पहले से ही शक करना शुरू कर रहे हो, अरे बाप रे बाप रे क्या तुम्हारे अंदर इतना ही रिजॉल्व है, ऐसा बोल के वो हमारे मेन कैरेक्टर को डराता है। और इसके बाद सब लोग यहाँ पे रेडी होते हैं, बोलते हैं कि नहीं हम लोग शक नहीं कर रहे। और वो पूछता है सर ये बताओ तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पैसा कि तुम्हारे दोस्त? तो हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ना पैसा ना तो मेरे लिए मेरे दोस्त इंपॉर्टेंट है, ऐसा बोल के सबके सामने खड़ा होता है। फिर ये लोग बोलते हैं ठीक है तो अभी हम लोग नेक्स्ट गेम शुरू करेंगे, जो कि हमारा पहला तोमोदाची गेम होने वाला है। इन लोग को लेके जाता है एक रूम के अंदर, जो कि कोई औसम ऐसा रूम नहीं, क्लासरूम होता है। अब वो बोलता है कि हम लोग यहाँ पे खेलने वाले हैं कुकरी सान, और ये गेम बहुत मस्त है। इस गेम में तुम सबकी फ्रेंडशिप के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। आ जाओ मैं तुमको रूल समझाता हूँ। तुम पांचों लोगों को पहले मैं एक एक बैच दूंगा और इस बैच के पीछे तुम्हारा लोन लिखा हुआ है। तुम लोग के ऊपर चार चार लाख का कर्जा है और तुम लोग ये लोन का जो अमाउंट है वो अपने दोस्तों को नहीं दिखा सकते हो, ये तुम्हें अपने पास ही रखना है। तुम हाँ अपने दोस्तों को बोल के बता सकते हो तुम्हारे ऊपर कितना कर्जा, लेकिन तुम दिखा नहीं सकते। और एक चीज, अगर तुम लोगों ने अपने दोस्तों को तुम्हारा कर्जा दिखा दिया तो मैं तुम लोग के डेप्थ को डबल कर दूंगा। मतलब समझो अब तुम्हारे पास आठ लाख का कर्जा है और तुमने गेम कंप्लीट करके तीन लाख साठ हजार का कर्जा तुम्हारे ऊपर रखा, लेकिन अगर तुमने किसी को बता दिया तो मैं वो कर्जे को सात लाख बीस हजार में कन्वर्ट कर दूंगा, समझे? तो तुम्हें बताना नहीं है। वेल, हर गेम के बाद हर इंसान का कर्जा धीरे धीरे कम होता रहेगा। फिर इसके बाद हम लोग को ये बंदा इसके सब रूल समझाता है, बोलता है कि इसमें तुमको एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और उस क्वेश्चन का आंसर तुम्हें हाँ या ना में करना है। अगर तुम सबने सही आंसर किया तो तुम्हें उसको यस पे लेके जाना है। और ये क्वेश्चन का क्या आंसर है वो ये हमारा कॉइन खुद ही यस पे जाएगा अगर सबने यस आंसर किया होगा तो। लेकिन अगर किसी एक ने भी नो किया है, किसी एक ने भी यस किया है, मतलब सबके आंसर में डिफरेंस है, तो ये खुद ब खुद गलत वाले के ऊपर चला जाएगा। तो जैसे कि अगर, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर यस है तो सबको यस करना है और ये कॉइन खुद ही यस पे जाएगा। लेकिन अगर किसी क्वेश्चन का आंसर नो है और सबने यस किया तो ये कॉइन वापस से नो की तरफ जाएगा और तुम सब लोग वहां पे फंस जाओगे। तुम्हें सबको मिलकर एक साथ आंसर करना है, यही इसका रूल है। तो सब लोग कहते हैं भाई ये तो बड़ा इजी रूल है, क्योंकि ये लोग देखते हैं कि इनके सामने खुद ब खुद कॉइन मूव करके यस पे जा, जाता रहता है। फिर हमारा ये मानुबू इनको कहता है कि अब मैं तुम्हें सब रूल समझाऊंगा, देखो यहाँ पे रूल्स लिखे हैं। सबसे पहले मानुबू एक क्वेश्चन रीडर को सिलेक्ट करेगा, उसके बाद हर एनवेलप के ऊपर एक एक नंबर लिखा रहेगा। अगर तुम जीत गए तो तुम लोग को टू मिलियन येन मिल जाएंगे और सबका डेप्थ चार लाख येन से कम हो जाएगा। और हाँ, तुम में से कोई भी क्वेश्चन पढ़ने के वक्त ही बात कर सकता है, क्वेश्चन पढ़ने के बाद कोई भी अपना मुंह नहीं खोलेगा। और अगर तुमने किसी भी रूल को तोड़ा तो तुम लोग का कर्जा डबल हो जाएगा। ये बोल के वो इन लोग को आगे लेके जाना चाहता है। इसके बाद वो बोलता है कि और एक चीज, जो बंदा इसमें लास्ट प्लेस पे आएगा, जिसका मतलब कर्जा सबसे ज्यादा रहेगा, उसके ऊपर बाकी सब लोग का कर्जा भी चढ़ जाएगा। तो इस तरह से वो बंदा फंस जाएगा। और एक चीज, अपने किसी दोस्त पे कभी डाउट मत करना। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं तोमोदाची गेम। ऐसा बोल के वो रेडी होता है। फिर सबसे पहले हमारा येलो बॉय रीड करता है और उसका क्वेश्चन होता है, क्या माउंट फूजी जापान का सबसे बड़ा माउंटेन है? तो इसका आंसर बहुत सिंपल यस होता है। सब लोग कहते हैं हम सब यस करेंगे और सब लोग जीत जाएंगे। ऐसे बोल के सब लोग कॉइन के ऊपर हाथ रखते हैं, अपने मन में आंसर लॉक करते हैं और उसके बाद इनका कॉइन जाता है नो की तरफ। ये देख के सबको धक्का लगता है कि भाई किसने धोखा दिया हम लोग को। वेल, इसके बाद ये लोग बोलते हैं ऐसा कैसे हुआ, और इतने में हमारी जो क्यूट गर्ल होती है वो गुस्सा होती है और वो बोलने वाली होती है। तभी हमारे दो बॉयज उसको रोक देते हैं, बोलते हैं तुम आवाज मत करो, क्योंकि रूल है कि अगर तुमने क्वेश्चन पढ़ने के बाद आवाज किया तो तुम हार जाओगे, तुम्हारा डेप्थ डबल हो जाएगा। तो वो लोग इसको रोक के रखते हैं। फिर इसके बाद हमारा चश्मिश बंदा उसको बोलते तुम तुम्हारे टैग को टच करते हो, क्या तुमने गलती से आवाज निकाला? तो टैग टच करते और वो बोलते हैं नहीं एकदम सेफ हूं मैं। इसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर सोचता है कि भाई नो किसने बोला होगा, क्या सवारागी ने बोला, किसी और ने बोला, इनको नहीं समझता ये बात। फिर बारी आती है क्यूट गर्ल की। क्यूट गर्ल अपना क्वेश्चन पढ़ती है और बोलती है क्या वन प्लस वन टू होता है? इसका आंसर तो भाई लिटरली टू है, सबको पता है। सब लोग बोलते हैं अब हम लोग यस ही बोलेंगे। वेल, लेकिन इसके बाद भी इनका आंसर यस की जगह पे नो पे जाता है। तो मतलब इसका ये है कि एक बंदे ने इन सबसे झूठ कहा है, तो कौन नो बोल रहा था? फिर ये कहता है कि भाई कौन नो बोल रहा सकता है। हमारा मेन कैरेक्टर अपना दिमाग चलाता है तो उसको याद ख्याल आता है कि जो हमारा येलो बॉय है उसको ब्लैक गर्ल मतलब हमारी क्यूट गर्ल ने एक मुक्का मारा होता है जब उसने क्यूट गर्ल को प्रपोज किया होता है। उसके बाद जब वो क्यूट गर्ल के पास जाता है बात करने के लिए तो क्यूट गर्ल उससे कहती है कि देखो तुम मुझे उसकी फीलिंग्स मत बताओ, क्योंकि तुम और वो बहुत अच्छे दोस्त हो वगैरह वगैरह। और इस सीन को देख के मुझे मालूम पड़ गया कि हमारी जो क्यूट गर्ल है उसको हमारा मेन कैरेक्टर बहुत पसंद है और वो कहती है क्या तुम मुझे एक सीक्रेट बताओगे जो तुमने किसी को नहीं बताया, तुम सिर्फ मेरे साथ ही रखो वो सीक्रेट। तो हमारा मेन कैरेक्टर उसके कान में वो सीक्रेट बोलता है। फिर इसके बाद हमारे चश्मिश बॉय के पास नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो कि होता है कि क्या जापान को निहॉन बोलते हैं। तो इसका आंसर भी सब लोग को यस ही लगता है। सब लोग खुश होते हैं कि भाई ये लोग यस करने वाले हैं, लेकिन नहीं, वापस से नो होता है। अब तो भाई हमारा मेन कैरेक्टर टेंशन में आता है, भाई कौन सा बंदा है जो हम लोग के ऊपर इतना दुश्मनी कर रहा है, हम पांचों में से कौन हमें धोखा दे रहा है, ऐसे कैसे हो रहा है। वो अपना दिमाग चल रहा चला रहा होता है, तभी उसकी बारी आती है। जैसे वो अपना नोट खोलता है तो वो देखता है कि उसके नोट में कोई क्वेश्चन नहीं लिखा होता है। वो लिखा होता है कि तुम तुम्हारे मन से कोई भी क्वेश्चन पूछो, लेकिन उसके नीचे एक स्पेशल लेटर लिखा होता है। वो लिखा होता है कि अगर दस येन का कॉइन यस के ऊपर गया तो तुम गेम क्लियर कर दोगे, लेकिन अगर दस येन का कॉइन नो के ऊपर गया तो जो बंदा इस वक्त क्वेश्चन पढ़ रहा होगा उसका जो कर्जा है वो ऑटोमेटिकली हाफ हो जाएगा। इसका ये मतलब है कि यही सेम चीज बाकी चार लोग के इस पे भी लिखा हुआ था। ये देख के हमारा हीरो बोलता है अच्छा तो हर एक ने मिलकर हम लोग को धोखा दिया क्योंकि वो लोग चाहते कि उनका खुद का कर्जा कम हो जाए, लेकिन अगर इसने यहाँ पे ऐसा किया तो जो आखिरी हमारी ब्राउन गर्ल बची हुई है अगर उसकी बारी आएगी तो उसके ऊपर सबका कर्जा पड़ जाएगा, क्योंकि लोग तो उसको धोखा दे ही देंगे और सबका और उसके ऊपर सबसे ज्यादा कर्जा रहेगा तो इसका ये मतलब कि वो फंस जाएगी। फिर उसी वक्त हमें ये मालूम पड़ता है कुछ और स्कूल की बंदियां इन लोग को मॉनिटर कर रही होती है। वो कहती है भाई ये बंदे का चेहरा देखो, ये समझ चुका है ये गेम कितना खतरनाक है, क्या अभी अपने दोस्तों के ऊपर भरोसा करेगा कि नहीं, अब तो ये गेम खत्म होने वाला है। चार लाख मतलब उसको वन पॉइंट फाइव से किया तो मतलब वन पॉइंट सिक्स लाख, जो कि बहुत ही अजीब नंबर है। अभी four two point four million yen का भी हमारे ऊपर स्कैम चला हुआ है। फिर इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा जो मेन कैरेक्टर होता है वो वापस से अपने फ्लैशबैक में सोच रहा होता है कैसे वो ब्राउन गर्ल से मिला हुआ था और वहां पे उसने जब उससे ठोकर खाई तो उसने उसकी बुक्स उसको उठा के दिए और ब्राउन गर्ल उससे कहती है कि तुम मेरे एक ट्रू फ्रेंड हो। इसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर क्वेश्चन पूछता है कि एक हफ्ते में सात दिन होते हैं, सही? ऐसा बोल के सब लोग अपना हाथ नीचे रखते हैं और हमारी जो इधर स्कूल वाली गर्ल्स होती है वो लोग कहते हैं अब लगता है लोग जीत जाएंगे। फिर ये लोग वापस से आंसर लेके जाते हैं और वापस से आंसर जाता है नो की तरफ, जो देख के इसको खुद को धक्का लगता है क्योंकि इसने तो यस किया होता तो अब किसने नो किया। फिर उसको मालूम पड़ता है कि शायद इनमें से कोई तो भी एक बंदा जो कि सारा का सारा कर्जा इस ब्राउन गर्ल के ऊपर डाल रहा है ये पहले गेम के बाद, और अगर ऐसा कोई कर रहा है तो ये चाहता है कि हमारी ब्राउन गर्ल हार जाए, जो कि बहुत गलत है। और ये देख के उसको बहुत गुस्सा आता है, लेकिन तभी वो बोलता है कि क्या हो अगर जो पांचवा कार्ड है वो चौथे, तीसरे, दूसरे और पहले कार्ड की तरह रहा ही नहीं, उसमें कुछ अलग ही हुआ तो ऐसा भी हो सकता है ना, क्योंकि ऐसा हुआ तो ये गेम एकदम से डिफरेंट होगा। तभी हमारी ये टोका जैसी दिखने वाली गर्ल कहती है कि हाँ अब इसको गेम समझ में आ रहा है बंदे को, लेकिन अब तो बहुत लेट हो चुका है, अब तो कुछ नहीं कर सकता। सब लोग अपना मुंह छुपा रहे होते हैं और उसी वक्त हमारी पांचवी बंदी वो रीड करती है और बोलती है क्या हम हमेशा दोस्त रहेंगे। वेल ये देख के सबको धक्का लगता है, सब लोग बोलते हैं अरे बाप रे अब हमने किया क्या है। इतने में जो हमारा क्वेश्चन वाला बंदा होता है वो कहता है कि ओ इसका आंसर तो यस ही होना चाहिए है ना। वेल अब जरा हम देखते हैं कि सब लोग कैसा रिएक्ट करने वाले हैं। और अब जब सब अपना हाथ रखने वाले होते हैं उतने में ही धीरे धीरे सब लोग अप्रोच कर रहे होते हैं और तभी हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है अरे रुको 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 यार, जरा जवाब के पहले मेरा एक सवाल तो सुन लो। मुझे ये बताओ कि क्यूट गर्ल का जो अंडरवेयर है उसका कलर कौन सा है। और इस सीन में हमारा मेन कैरेक्टर बहुत बैड दिख रहा था। इसने लिटरली यहाँ पे रूल नंबर फाइव को ब्रेक कर दिया, जो कि था कि तुम क्वेश्चन पूछे बगैर बात नहीं कर सकते, तुम्हें सिर्फ क्वेश्चन के लिए ही अपना आवाज निकालना है, उसके पहले नहीं। तो यहाँ पे अपना क्या दिमाग चला रहा है भाई, इसने लिटरली अपना डेप्थ डबल कर लिया है। तो ब्रो अब इस एनिमे में आगे क्या होने वाला है वो बहुत ही इंसेन होगा, तो उसको मिस मत करिए, मैं उसे अभी कंटिन्यू करने वाला हूं। अगर आप लोग को वीडियो मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप लोग मेरे और वीडियोस मिस ना करें। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हम हमारा जो मेन कैरेक्टर होता है वो येलो बॉय के पास आता है और कहता है कि ओए येलो बॉय, मुझे पता है कि तुझे हमारी क्यूट गर्ल बहुत पसंद है, है ना, तो अब तू सोच ना कि उसके अंडरवेयर कलर कौन सा होगा, बता बता बता। तो ये सब सुन के क्यूट गर्ल एकदम से शर्माती है। उसके बाद वो चश्मिश को बोलता है, ओ चश्मिश, तुझे भी यही सवाल है ना कि उसके अंडरवेयर कलर कौन सा है, बता बता। ऐसा करके वो एक एक करके सबसे ये सवाल पूछ रहा होता है। तभी वो बोलते हैं, आह, तो तुम में से कोई भी अपना मुंह नहीं खोलेगा, है ना, क्योंकि तुम लोग को डर लग रहा है कि तुम लोग का जो कर्जा है वो डबल हो जाएगा। लेकिन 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 मैं तुम लोग के अंदर देख सकता हूँ कि तुम लोग कितने कच्चे दिमाग के लोग हो, क्योंकि तुम लोग कोशिश करोगे तुम्हारा सारा का सारा कर्जा इस ब्राउन गर्ल के ऊपर चला जाए, है ना। तो इसीलिए मैंने अपना आवाज करके यहाँ पे सारा का सारा कर्जा अपने ऊपर ला दिया है। तो इससे तुम्हारा प्लान बिगड़ने वाला है, क्योंकि अभी ब्राउन गर्ल के ऊपर तो सारा कर्जा नहीं जाने वाला है। और वैसे भी मेरे जो नोट है उसके ऊपर लिखा हुआ था कि जो बंदा लास्ट प्लेस पे आएगा उसको सारा का सारा अपना ऊपर का कर्जा उस बंदे को देना पड़ेगा जिसके पास सबसे कम कर्जा रहेगा, ऐसा ये बोलता है, जो कि असल में झूठ होता है। यहाँ पे इन लोग के दिमाग से खेल रहा होता है, इसलिए वो बोलता है देखो अब लास्ट प्लेस पे तो मैं आ ही गया हूँ, तो मेरा जितना भी कर्जा है वो सब तुम में से किसी एक के ऊपर जाए, क्योंकि तुम लोगों में से कोई तो एक बंदा अपना पूरा पूरा कर्जा गायब कर रहा है, है ना। तो ये बोल के वो अपने दोस्तों के माइंड से खेलना स्टार्ट करता है, जो देख के हमारी स्कूल की गर्ल्स भी कहती है भाई ये बंदा डेफिनेटली उस ट्रेटर को ढूंढ रहा है। फिर वो हंसते हुए कहता है वैसे भी हम लोगों को तो फर्क पड़ना ही चाहिए, नहीं चाहिए, क्योंकि हम पांचों तो बहुत अच्छे दोस्त है, हमारे बीच में कौन सा धोखेबाज होने वाला है ना। चलो गेम कंटिन्यू करते हैं, आ जाओ। तो जैसा कि सवाल पूछा गया था कि क्या हम हमेशा के लिए दोस्त रहेंगे, सब लोग हाथ रखो, और इसका तो आंसर डेफिनेटली यस होने वाला है ना, आ जाओ आ जाओ, ऐसा बोलकर सबको बुला रहा होता है। और इस सीन में हमारा मेन कैरेक्टर बहुत ही ज्यादा बैडएस दिख रहा होता है। ये देख के स्कूल गर्ल्स भी कहती है कि भाई ये बंदा डेफिनेटली बहुत अलग है। सब लोग अपना हाथ रखते हैं कॉइन के ऊपर, और उसके बाद हमारा माबुनू बोलता है कि कुकुरिसान हमें आप आंसर बताइए। और जैसे ही आंसर शुरू होता है तो सबका हाथ यस पे जाता है, जो देख के हमारी कुकुरिसान कहती है कि चलो तुम लोगों ने गेम क्लियर कर लिया। ये देख के हमारी पिंक गर्ल कहती है ओ माय गॉड, ये बंदे ने कैसे कोड को क्रैक किया। और उसके बाद हमारी जो टोका जैसी दिखने वाली बंदी होती है वो कहती है कि इस वक्त हमारे इस मेन कैरेक्टर ने सबके दिमाग के अंदर एक क्वेश्चन भर दिया कि इनमें से कोई तो भी एक है जो कि धोखेबाज है। तो अब ये अपने दोस्त लोग एक दूसरे को यकीन करेंगे कि नहीं वो तो हमें पता ही नहीं है। तो अब तो हमारे हीरोज ने पहला गेम तो क्लियर कर दिया, तो उन लोग को टू मिलियन येन तो मिल चुका है। पर जैसे ही लोग यहाँ से बाहर निकलने वाले होते तभी हमारा हीरो बोलता है कि एक मिनट दोस्तों, तुम लोग मुझे ये बताओ कि तुम लोग को कितना कितना कर्जा है। तो सब लोग बोलते हैं कि भाई जैसे हम लोग को टू मिलियन येन मिला है तो सब लोग का चार लाख कर्जा निकल जाना चाहिए। तो इस वक्त चश्मिश बॉय बोलता है मेरे पास तो three lakh three point six million का कर्जा है। येलो बॉय बोलता है मेरे पास भी थ्री पॉइंट सिक्स है। और तो और हमारी क्यूट गर्ल और ब्राउन गर्ल दोनों के दोनों कहते हैं कि हम लोग के पास भी थ्री पॉइंट सिक्स मिलियन का कर्जा है। लेकिन हमारा जो मेन कैरेक्टर होता है उसका कर्जा डबल हो चुका होता है। वो बोलता है मेरे पास ज्यादा ही कर्जा है जो कि है सेवन पॉइंट टू मिलियन का, I mean seven point six million, क्योंकि सिर्फ चार लाख कम हुआ है। पर ये चलता है यार, मुझे हमारे दोस्ती के बीच में ये सब तो चलता ही रहता है, तुम लोग टेंशन मत लो। ऐसा बोल के इन लोग को यहाँ से निकालता है। जैसे सब लोग यहाँ से निकलते हैं नेक्स्ट गेम के लिए हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है अरे एक मिनट रुक जाओ, मेरे शू का लेस खुला है। ऐसा बोल को यहाँ पे रुकता है और रुकने के बाद वो फटाक से जाके सबके कार्ड्स को उठा के चेक कर रहा होता है क्या सबके ऊपर सेम सेम चीज लिखा हुआ था। जैसे वो ये कर रहा होता है उतने में वो एक चीज नोटिस करता है कि भाई इन कार्ड के ऊपर जो इंक से लिखा हुआ रहता है वो सब का सब मिट रहा होता है। जो देख के हमारी टोका बोलती है कि हाँ तुम्हें क्या लगा कि हम लोग इस गेम को इतना सिंपल बनाएंगे, हम लोगों ने कभी सोचा नहीं होगा इन सब चीजों के बारे में। बेटा तू ये गेम पहली बार खेल रहा है, हम इस गेम को सालों से चला रहे हैं, हमें पता है कि तुम जैसे लोग क्या क्या करते हो। तो हमने यहाँ पे एक स्पेशल इंक यूज किया था जो कि कुछ टाइम के बाद ऑटोमेटिकली डिसअपियर हो जाती है।
जो देख के हमारे मेन कैरेक्टर को गुस्सा आता है और इतने में यहाँ पे क्यूट गर्ल आती है और कहती है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, ऐसा बोल के वो आगे आती है और वो बोलती है मुझे तुमसे अकेले में बात करनी है। बाय the way तुम्हें क्या लग रहा है कि हम में से ट्रेटर कौन है? तो हमारा मेन कैरेक्टर बोलते हैं देखो मैं सच बोलता हूँ, मुझे ऐसा लगा कि सबसे पहले कि ट्रेटर तुम ही हो शायद, क्योंकि जब से पैसे गायब हुए हैं उसके बाद से तुम बहुत ऑकवर्ड ऑकवर्ड बिहेव कर रही हो। तो ये सुन के क्यूट गर्ल बोलती है ना ऐसी बात तो नहीं है, मैं ट्रेटर नहीं हूँ, ऐसा तुम कैसे कह सकते हो, तुमने मेरे बारे में ऐसा सोचा भी कैसे? वो कहता है कि क्योंकि मैं जिस सावारागी को जानता हूँ वो ऐसी नहीं है। जब तुमने हमसे कहा था कि भाई क्या फर्क पड़ता है हम में से किसके पास कितना कर्जा है, हम लोग को मिलकर इस कर्जे को निकालना चाहिए, नहीं ये बात गलत है क्योंकि तुम किसी के भी कर्जे के बारे में इतना नहीं पूछती हो, तो मुझे लगा कि तुम कुछ ना कुछ स्ट्रेंज बिहेव कर रही हो। फिर वो कहती कि नहीं, पर मुझे भी ऐसा लगा कि शायद तुम क्योंकि तुम्हारे पास पैसे की कमी होती है, ऐसा बोल के दोनों ब्लेम एक दूसरे के ऊपर डालते हैं। फिर इनके बीच थोड़ी सी अनबन होती है तभी लोग कहते हैं चलो ये बात छोड़ो। फिर वो कहते हैं कि क्या तुम्हें ये नहीं पता कि मैं तुम्हारे साथ इतना टाइम क्यों स्पेंड करना चाहती हूँ, क्योंकि उसका रीजन ये है कि मेन कैरेक्टर मैं तुमसे प्यार करती हूँ और ये मैं तुमसे कब से कहना चाहती थी। ये सुन के हमारा मेन कैरेक्टर उसको एक हेड पैट देता है। फिर इनके बीच थोड़ी बहुत बातें चलती है जहाँ पे ये बंदी उसको बोलती है मैं तुमसे माफी मांगना चाहती हूँ, असल मेरा जो डेप्थ है ना वो सेवन पॉइंट सिक्स मिलियन येन का है। उसका रीजन ये है कि जब तुम लोगों ने मुझे रोका था तब शायद मेरी हल्की सी चीख निकल गई थी, जिसकी वजह से उन लोगों ने मेरे डेप्थ को इंक्रीज कर दिया। तो ये सुन के हमारे मेन कैरेक्टर को शौक लगता है, वो बोलते हैं हाँ ऐसी बात है। तो वो कहती है हाँ ऐसी बात है और मैं इस चीज के बारे में किसी को बता नहीं सकती सिवाय तुम्हारे। तो ये सब सुन के वो बोलते हैं ठीक है चलो कोई बात नहीं, अब मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। ऐसे इनके बीच में बातें चलती होती है, लोग कहते हैं अब हम लोग को कोऑपरेट करना चाहिए वगैरह वगैरह। और ये सब चीज पीछे से चश्मिश बॉय सुन रहा होता है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि चश्मिश बॉय एक ट्रेटर है? मुझे नहीं पता। फिर हमें नेक्स्ट में दिखाती है कि लोग इनके स्कूल के छत के ऊपर आते हैं और अपने नेक्स्ट गेम के लिए रेडी होते हैं। तभी इनके सामने मानेबू आता है और मानेबू बोलते हैं ओए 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 मुझे मानेबू मत बोलो, तुम लोग मुझे बोलो टीचर मानेबू, क्योंकि तुम्हारा जो नेक्स्ट होने वाला है उसका नाम है नेक्स्ट गेम, जो कि इधर छत पे होने वाला है। और ये गेम है, ऊपर देखते रहो, इसका नाम होने वाला है बैड माउथ सुगाराकू। अब ये गेम कैसा है कि तुम लोगों को एक एक करके अपने दोस्तों के बारे में कुछ न कुछ गलत चीज लिखनी है इस डिब्बे के अंदर और उसको लिख के तुम्हें इस पेपर को डिब्बे में डालना है। अब जितना तुम अपने दोस्तों के बारे में गलत चीज लिखोगे उतना ही उनको पॉइंट्स मिलेगा हमारे सर्वे के लोगों के हिसाब से, और जिसके पॉइंट्स ज्यादा होंगे वो इस लैडर में आगे तक जाएगा। तो जो बंदा पहले इस गेम को क्लियर करेगा वो इस गेम को जीत जाएगा, और जो जीत जाएगा इस गेम को उसको, और जो बंदा इस गेम को पहले क्लियर करेगा वो बंदा थर्ड गेम खेलेगा, और बाकी के चार लोग जो बच जाएंगे वो लोग थर्ड गेम नहीं खेलेंगे। तो एक तरह से तुम लोग को इस गेम को क्लियर करना इंपॉर्टेंट बहुत है, क्योंकि जो बंदा क्लियर करेगा वही थर्ड गेम खेलेगा और बाकी के चार लोग फ्री हो जाएंगे। तो अब इस गेम को हम स्टार्ट करते हैं। ऐसा बोल के इन लोग को सबके सब रूल्स समझाता है। फिर वो बोलता है कि यहाँ पे तुम लोग तुम्हारे सारे के सारे बैड माउथिंग वाले मतलब बेइज्जती वाले चीजें लिख सकते हो, सर्वे उनको चेक करेगा और तुम लोग उसके हिसाब से एक एक स्पेस आगे जाओगे। एक चीज और, अगर तुम में से किसी ने भी झूठ बोला है और हमें पता चलता है कि उस बंदे ने झूठ बोला है तो वो ऑटोमेटिकली डिस्क्वालीफाई हो जाएगा और वो डायरेक्टली गेम के बाहर फेंक दिया जाएगा। तो एक ही बंदे को ये गेम क्लियर करना है और बाकी के सब लोगों को चार चार लाख का येन मिलके उनके डेप्थ में से पैसे कम हो जाएंगे। तो तुम लोग यहाँ से आराम से घर भी जा सकते हो। तो आराम से तुम लोग बैठो, सोचो कि तुम्हें क्या करना है। ऐसा बोल के हमारा मानेबू यहाँ पे स्माइल करता है। फिर ये सुन के हमारी क्यूट गर्ल बोलती है तो बिल्कुल भी अनफेयर है, अगर हमें हमारे दोस्तों के बारे में कुछ लिखना ही नहीं तो हम क्या करें। तो वो कहता है अरे एक और रूल है, तुम लोग चाहो तो तुम लोग लिटरली वो पेपर को ब्लैंक छोड़ सकते हो, जिसके बाद तुम लोग को एक एक स्टेप आगे जाने का मौका मिलेगा और तुम लोग आराम से जीत सकते हो, है ना। फिर ये सुन के हमारी क्यूट गर्ल बोलती है कि अरे यार ये अच्छा तो है, लेकिन हम लोग एक दूसरे को बिट्रे नहीं करेंगे। ऐसा वो लोग एक दूसरे को हग करते हैं और ये देख के हमारे येलो बॉय को गुस्सा आता है और वो इन लोग के बीच में कूदता है और हमारा जो मानेबू होता है वो बोलता है अब तुम तुम्हारे दोस्तों को कैसे बचाओगे, तुम लोग को तो पता ही नहीं कि गेम असल में कैसे चलता है। ये सब देख के हमारी स्कूल की गर्ल्स बहुत खुश हो रही होती है और बोलती है अब गेम स्टार्ट तो होने दो। सब लोग यहाँ पे बैठ के अपनी स्ट्रेटेजी बनाते हैं, बोलते हैं कि हम लोग को सिर्फ सिक्सटी बार ब्लैंक नोट्स डालना है। तो पहला राउंड स्टार्ट होता है और सब लोगों ने एक भी बेइज्जती नहीं की होती है। तो ये देख के माने बोलते हैं तुम सब लोग एक एक स्टेप आगे जा सकते हो। सब लोग एक एक स्टेप आगे जाते हैं और उसके बाद जो होता है उनके ऊपर एक पॉपअप आता है और उस पर लिखा होता है कि तुम सब लोग को एक एक लाख येन का और फाइन लग चुका है, क्योंकि तुम सब लोगों ने एक साथ एक एक स्टेप आगे लिया है। तो ये देख के हमारा मेन कैरेक्टर बोले अगर ऐसी बात है तो बाय द टाइम हम लोग गेम कंप्लीट करेंगे तो हम सबके ऊपर छह मिलियन येन का और कर्जा लग जाएगा, जो कि हमारे मेन कर्जे से बहुत ज्यादा है। तो अब हम क्या करें। फिर वो लोग एक स्टेप और आगे जाते हैं नेक्स्ट राउंड में, जहां पे वो लोग वापस से किसी की बेइज्जती नहीं करते, लेकिन इस बार उन लोग को पांच पांच लाख येन का कर्जा लगता है। तो जो देख के इन लोग को सबको शौक लगता है। वो लोग बोलते हैं भाई सेकंड राउंड में हम लोग के ऊपर छह लाख येन का कर्जा लग गया तो हम लोग का नॉर्मल वाला थे तो ये बहुत खतरनाक है, अब हम करें क्या। और बाय टाइम कोई बंदा आगे पहुंचेगा तो उसके ऊपर तीन मिलियन येन का कर्जा लग जाएगा, भाई ये तो बहुत गलत है। ये देख के हमारी क्यूट गर्ल को गुस्सा आता है तो उसको येलो बॉय रोकता है, बोले तुम गुस्सा मत हो। फिर थर्ड पीरियड की बारी आती है जिसमें हम लोग को मालूम पड़ता है कि इसमें से एक कार्ड ब्लैंक नहीं है, जो देख के सबको शौक लगता है। और इसमें जब इन लोग को मालूम पड़ता है कि किसने किसकी बेइज्जती की है और वो लिखा होता है कि जो हमारी क्यूट गर्ल है उसको मेन कैरेक्टर पसंद है। ये देख के क्यूट गर्ल को झटका लगता है, वो बोलती है ये बात किसने रिवील किया, किसने ये बात रिवील की। ऑफकोर्स उसमें एक चीज और लिखा होता है कि जो क्यूट गर्ल है वो कुछ टाइम पहले तक चश्मिश बॉय को डेट करती थी। ये देख के क्यूट गर्ल बोलती है ये क्या हो रहा है। और येलो बॉय तो यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाता है क्योंकि उसको जो क्यूट गर्ल पसंद है वो किसी और से प्यार करता है और उस, उसने पहले से किसी और रिलेशनशिप में थी। ये देख के भाई येलो बॉय को झटका लगता है और हमारी क्यूट गर्ल भी टेंशन में आती है। और फिर सर्वे होता है और इसमें हमें ये मालूम पड़ता है क्यूट गर्ल को पांच पॉइंट मिले तो वो पांच पॉइंट आगे जाएगी और उसको प्लस फाइव हंड्रेड थाउजेंड येन का बोनस मिला, जिसकी वजह से उसका जीरो हो जाता है पूरे पूरे चार्जेस। फिर इसके बाद सब लोग यहाँ पे बातें करते हैं। हमारा येलो बॉय चाहता है मेन कैरेक्टर बोलते हैं भाई क्यूट गर्ल को तू पसंद है, ये क्या हो रहा है भाई। और मीनवाइल यहाँ पे चश्मे पे बोलते हैं हाँ क्यूट गर्ल पहले मेरी एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी है। असल में जब हम लोग बचपन में थे तो मेरे डैड और उसके डैड बचपन के दोस्त है, तो बचपन से मेरी फैमिली और उसकी फैमिली मिलती रहती, तो वो लोग मस्ती मजाक में कहते थे कि अरे जब ये लोग बड़े होंगे तो इन लोग की शादी हो जाएगी। और हम लोग भी कहते थे कि हम लोगों ने इस चीज को प्रिटेंड किया कि हम लोग डेट कर रहे हैं और एक तरह से ऐसे करते करते हम लोग को प्यार हो गया एक दूसरे से। तो हाँ हम लोग बचपन से ही गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे। ये सुन के भाई येलो बॉय को जो झटका लगता है, तभी हमारा येलो बॉय बोलता है अरे मानेबू क्या ये बात सच है? तो वो कहता है कि हाँ अगर इन लोग के बीच में रोमांटिक फीलिंग थी तो ये लोग झूठ नहीं बोल रहे हैं। तो वो बोलते हैं ऐसी बात है। और इसके बाद हमारे चश्मे बंदा बोलता है कि हाँ मैं इससे प्यार करता था। जो देख के ये लोग बोलते हैं कि भाई ये तो बहुत ही डिफरेंट चीज है। और इसके बाद वो बोलते हैं येलो बॉय तुम मेरी बंदी से इतना बात करते इस चीज से मुझे बहुत गुस्सा आता था, समझे क्या। तो ऐसी इनकी दोस्ती के बीच में यहाँ पे दरार आना शुरू तो हो ही चुकी है। फिर वो जाता है येलो बॉय के पास, उसके कंधे पे हाथ रखता है, बोलते भाई तू गधा है भाई, मेरे को तो मारने का इतना मन करता है लेकिन मैंने कभी मारा नहीं तुझे। आई मीन लिटरली इनके बीच में झगड़ा भी शुरू हो रहा है यहाँ पे। जो देख के येलो बॉय इसको मुक्का मारने वाला होता है तभी यहाँ पे हमारा मेन कैरेक्टर आता है और वो इन लोग को धक्का मार के दूर करता है और बोलता है भाई तुम लोग के वजह तुम देख रहे हो कि भाई क्यूट गर्ल के साथ क्या हो रहा है, वो एकदम से दुखी हो चुकी है। फिर क्यूट गर्ल के पास जाती है हमारी ब्राउन गर्ल और वो बोलती है कि अच्छा तो तुम्हें मेन कैरेक्टर पसंद है, तुम्हें पता ना कि मुझे भी वो पसंद है। ऐसा बोल के यहाँ पे अभी पांचों के बीच में झगड़ा शुरू हो चुका है। फिर बारी आती है फोर्थ वाले टाइम की, जहाँ पे हमारा मेन कैरेक्टर अंदर जाता है, वो नोट पे कुछ तो लिखता है और नोट अंदर डाल के बाहर आ जाता है। और बाहर आते हुए वो हमारी क्यूट गर्ल के कंधे पे हाथ रखता है, बोलते है मैंने मेरा ब्लैंक रखा है और ऐसा बोल के आगे निकलता है। बट मुझे लग रहा है कि इसने झूठ बोला, क्यों? क्योंकि हमने देखा था कि इसने पेन यूज किया था, तो भाई इसने ब्लैंक तो नहीं रखा है। फिर क्यूट गर्ल अंदर जाती है, एक एक करके सब लोग अंदर जाते हैं और सब बोलते हैं कि हम लोगों ने ब्लैंक नोट रखा है। लेकिन जैसे ही लोग बाहर आते हैं तो मानवी बोलते हैं कि इस बार हमें तीन कन्फेशन मिले हैं, जो देख के हमारी पिंक गर्ल बोलती है आह अब गेम शुरू हो रहा है ना भाई। पहला कन्फेशन होता है कि जो हमारा येलो बॉय है वो बचपन से लेके अब तक अपनी मम्मी के साथ ही नहाता है। आई मीन ब्रो ये क्या बात हो गई भाई, तू अपनी मम्मी के साथ कैसे नहाता है? इसकी मम्मी इसको नहाती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट होता है हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर, जिसको जिसके ऊपर लिखा गया रहता है कि वो एक हफ्ते तक नहीं नहाता बहुत बार। आई मीन ब्रो भाई बहुत बात आती होगी इससे। फिर इसके बाद तीसरा होता है कि जो हमारी क्यूट गर्ल है उसने एक बार प्लास्टिक सर्जरी कराई थी। ये देख के भाई जो क्यूट गर्ल को धक्का लगता है और इसमें सब लोग क्यूट गर्ल को पांच पॉइंट देते हैं और वो आगे जाती है। तभी येलो बॉय उससे पूछता है कि तुमने सच में प्लास्टिक सर्जरी कराई है? तो वो कहती मैं कराऊं या ना कराऊं उससे तुझे क्या फर्क पड़ता है, अब तो तुझे पता चल गया कि मैं ब्यूटीफुल नहीं हूं, तो दूर हो जा मुझसे। ये देख के येलो बॉय एकदम से झटके में बैठा होता है और यहाँ पे इनकी दोस्ती धीरे धीरे खत्म हो रही है। भाई इस एनिमे के अंदर तो मुझे बहुत मजा आ रहा है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारी ब्राउन गर्ल पता नहीं क्यों लेकिन पागल होकर रो रही होती है। अब इसके साथ क्या हुआ वो जानने के लिए आप लोग देखते रहिए इस वीडियो को। फिर इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि जो हमारी टोका जैसी दिखने वाली लड़की होती है वो पिंक गर्ल को कहती है कि देखो यार, इस दुनिया में लोग ना दोस्ती सिर्फ तीन मतलब के लिए करते हैं। पहला कि अगर तुम्हें उस इंसान के साथ टाइम पास करने में मजा आता है, गेम्स खेलने में मजा आता है तो। दूसरा, तुम्हें उस इंसान से पैसे मिल रहे हैं। और तीसरा, तुम इस इंसान को बुली कर सकते हो तो तुम्हारा टाइम पास हो रहा है। इन तीन ही चीजों के लिए लोग एक दूसरे से दोस्ती करते हैं ज्यादा करके इस दुनिया में। और इस दुनिया में अनकंडीशनल दोस्ती जैसी कोई चीज होती ही नहीं है। इसके बाद बारी आती है पांचवें पीरियड की, जब हमें मिलता है एक बहुत ही क्रेजी सा रिवोल्यूशन। इसमें क्या होता है चलिए देखते हैं। हमारा मानेवु कहता है कि जो हमारी ब्राउन गर्ल थी वो स्कूल के टाइम पे लड़कों के साथ डेट पे जाती थी। ये सुन के ब्राउन गर्ल रोने लगती है और उसका दिमाग खराब होता है। वो बोलती है ये बात किसने बताया, ओ माय गॉड, ऐसे करके रो रही होती है। वो लिटरली यहाँ पे ब्रेकडाउन हो रहा होता है उसका। वो बैठ जाती है और पागलों की तरह रो रही होती है। ये देख के तो भाई सबको शौक लगता है और वो बोलती है कि क्यूट गर्ल तुमने ऐसा क्यों किया, इस चीज के बारे में सिर्फ तुम्हें ही पता था। क्यूट गर्ल कहती है कि नहीं ऐसा मैंने नहीं किया है, मैं, मैंने नहीं बताया उसको, सच मैं सच कह रही हूँ। लेकिन यहाँ पे ब्राउन गर्ल उसकी बात नहीं मानती और रोती ही रहती है, रोती ही रहती है। ये सुन के हमारा येलो बॉय बोलता है कि तुमने इतना गंदा काम किया, तुम कुछ पैसों के लिए लड़के लोगों को किस करती थी, तुम तो बहुत गंदी लड़की हो ब्राउन गर्ल। ये सुन के चश्मिश बॉय को गुस्सा आता है और वो येलो बॉय को एक चमाट मारता है, बोलते ओए तू क्या बात कर रहा है, शांत रहे, हमारी दोस्त है वो, समझा कि नहीं। ये सब देख के हमारा मेन कैरेक्टर बोलते भाई एक काम करो, सब लोग शांत हो जाओ, हमें नहीं पता कि ये सच है कि झूठ। लेकिन वो जाता है ब्राउन गर्ल के पास और उसको शांत करने की कोशिश करता है। ब्राउन गर्ल उससे बात करती है और फिर हमारा चश्मिश बंदा क्यूट गर्ल को अपने पास लेके जाता है। और यहाँ पे जो हमारा येलो बॉय होता है वो तो बेचारा मार खा के ऐसे ही बैठा होता है। आई मीन मेरे को एक चीज समझ में नहीं आ रही है, ये जो यहाँ पे चश्मिश बंदा है वो हर जगह पे जाके क्यूट गर्ल को अपने पास ही खींचने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद हमें दिखाते हैं कि देखो भाई अब वापस से हमारी जो ब्राउन गर्ल है उसको सबसे ज्यादा पॉइंट्स में तो वो पांच स्टेप आगे जाएगी और इस वक्त थर्टीन स्टेप पे होती है हमारी क्यूट गर्ल, नाइन स्टेप पे होती है ब्राउन गर्ल, एट स्टेप पे होता है हमारा मेन कैरेक्टर, सेवन स्टेप पे होता है येलो बॉय और पांच स्टेप पे होता है चश्मिश बंदा। इसके साथ साथ हमें यह भी मालूम पड़ता है कि नंबर वन पे जो हमारी क्यूट गर्ल है उसके ऊपर 1.8 मिलियन येन का कर्जा है, नंबर नाइन स्पॉट पे जो बंदी है ब्राउन गर्ल उसके ऊपर वन मिलियन येन का कर्जा है, आठवें स्पॉट पे हमारा मेन कैरेक्टर उसके ऊपर 1.2 मिलियन, येलो बॉय के ऊपर 1.2 मिलियन और तो और हमारा नॉर्मल कैरेक्टर के ऊपर सिर्फ सात लाख येन का खर्चा होता है। मतलब चश्मिश बॉय की बात कर रहा हूं मैं। फिर वो कहता है कि अगर हम इस हिसाब से जाएंगे तो जो बंदा पहले गेम क्लियर करेगा वो नेक्स्ट राउंड पे जाएगा और बाकी सब लोग को चार चार लाख येन मिल जाएंगे, मतलब एक तरह से तुम लोग को वन मिलियन येन मिलने वाले हैं। लेकिन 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 इसके बाद जो वो मेन कैरेक्टर रहेगा वो जाएगा नेक्स्ट गेम में अकेले ही और उसको बहुत मैसिव सफरिंग करना पड़ेगा और ये क्या होगा वो मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा। इसके बाद सब लोग एक दूसरे का चेहरा देखते हैं और वो बोलते हैं कि लेट्स से कि हमारी क्यूट गर्ल ने गेम क्लियर कर लिया तो क्या होगा, उसको 1.4 मिलियन येन तो मिल जाएगा, जो कि बहुत बड़ी रकम होती है जीतने की। लेकिन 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 वो 1.4 मिलियन येन उसको नहीं मिलेगा, ये तुम चारों को मिलेगा एक एक करके, और उसको तुम सबका कर्जा मिलेगा। तो एक तरह से उसके पास 5.5 मिलियन येन का कर्जा चढ़ जाएगा, जिसके वजह से वो तो फंस जाएगी बेचारी, जीतना ही इसमें लॉस है। इसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर जाता है ब्राउन गर्ल के पास, उसको शांत करवाता है और वो कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो वो कहती है कि मुझे उस वक्त पैसों की बहुत जरूरत थी, मुझे कैंपस पे लोग बुली करते थे, मुझे मारते थे, वो लोग लड़कियां मेरी बहुत बेइज्जती करती थी। फिर हमें उसका बैक स्टोरी दिखाती है, वो बाथरूम में पॉटी कर रही होती है तो उसके ऊपर ये लोग पानी फेंकते हैं, वो खाना खाने जाती है तो उसके ऊपर ये लोग पानी फेंकते हैं, उसके डेस्क की वाट लगाते हैं, उसके ऊपर ये लोग बहुत गंदी गंदी चीजें करते रहते थे। तो इन सब की वजह से हमारी जो ब्राउन गर्ल थी वो हमेशा बुली होती रहती थी, उसको लगता है कि वो करे क्या करे क्या। तो एक तरह से उसके दिमाग में आया कि अगर वो इन लोग को पैसे देगी तो शायद उसके बुली लोग उसको छोड़े। तो उसने इन लोग को जाके पैसे दिए और जैसे उसने इनको पैसे दिए वो लोग शांत हो गए। और ये देख के उसको मालूम पड़ेगा भाई अगर मैं इनको पैसे दूं ये क्या लोग मुझे बुली नहीं करने वाले। लेकिन उसकी फैमिली बहुत मिडिल क्लास फैमिली थी और उसको इतने पैसे नहीं मिले, तो उसने बोला कि अब मैं पैसे कमाऊं कहां से। तो वो जाके फोटोशूट करने लगी अपने खुद का, और उसके फोटोशूट के साथ वो धीरे धीरे करके लोगों के साथ डेट पे जाने लगी, किसी के साथ सिंगिंग करती थी, किसी के साथ खाना खाती थी, और ऐसे वो लोगों से पैसे जमा करने लग गई थी। और किसी के तो वो मेड बन के भी मेड कैफे में काम कर रही थी। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि एक आदमी ने उसको बोला कि मेरे को तुम्हारा फोटोशूट करना है, और जैसे वो फोटोशूट करने के लिए गया तो वो हमारी क्यूट गर्ल को किस करने की कोशिश किया, तो तब तभी क्यूट गर्ल उसको धक्का मार के वहां से भाग गई। उसके बाद से क्यूट गर्ल ने ऐसा कभी नहीं किया। आई मीन क्यूट गर्ल नहीं, मैं ब्राउन गर्ल की बात कर रहा हूँ, थोड़ा मैं इनके नाम में कंफ्यूज हो जाता हूँ कभी कभी। फिर ब्राउन गर्ल यहाँ से भाग के निकल जाती है और वो कहती है कि मैंने किसी के साथ कुछ गलत काम नहीं किया है। इसके बाद इसको पॉइंट्स मिलते हैं और लोग इसके ऊपर गंदे गंदे कमेंट्स भी डालते हैं सर्वे वाले। फिर वो बोलते हैं कि मेरी यकीन करो मेरे बात का मेन कैरेक्टर, मैंने आज तक किसी को किस नहीं किया है, मैंने कुछ गलत काम नहीं किया है, ऐसा बोलकर रोती रहती है यहाँ पे। और फिर ये सब देख के हमारी टोका वाली बंदी बोलती है कि देखो एक लड़की के लिए जिस लड़के को पसंद करती है उसके सामने उसको प्योर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वो यहाँ पे ये सब मेहनत कर रही है, उसको बता रही है। लेकिन क्या ये लड़की सच में इतनी प्योर है? तो उसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर उसको बोलते तुम टेंशन मत लो, तुम मुझसे जो भी कहोगे मैं कभी तुम्हारा बुरा नहीं मानूंगा, ऐसा बोल के उसका हाथ पकड़ता है और उसके कान में कुछ तो इंपॉर्टेंट चीज बोलता है, जो सुन के हमारी ब्राउन गर्ल को खुशी मिलती है और वो कहती है ठीक है अब से मैं तुम पे भरोसा करूंगी। ये सब देख के पिंक गर्ल बोलती है अरे देखो देखो इनके बीच में प्यार वाला चीज हो रहा है, समझ रही हो तुम? तो हमारी टोका जैसी बंदी बोलती है नहीं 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 ये बंदा मुझे बहुत खतरनाक दिख रहा है, ये डेफिनेटली प्यार वाली बातें तो नहीं कर रहा है, ये कुछ और ही बातें कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे हमें दिखाते हैं हल्का हल्का डिपिक्शन कि भाई कौवे के पंख नीचे गिर रहे होते हैं, तो ये तो मैं समझ गया भाई ये बंदा झूठ बोल रहा है। इसके बाद हमारी ब्राउन गर्ल कहती है कि जब तक तुम मेरे साथ हो तब तक मुझे टेंशन नहीं है, प्लीज तुम मेरा साथ मत छोड़ना, ऐसा बोल के वो हमारे मेन कैरेक्टर को हग करती है। ये देख के हमारी क्यूट गर्ल को गुस्सा आता है, वो कहती है ओए उससे दूर दूर हो जा, लेकिन चश्मिश बंदा उसको रोकता है। भाई मुझे ऐसा लगता है चश्मिश बंदा ना क्यूट गर्ल के ऊपर लाइन मार रहा है हंड्रेड परसेंट। इसके बाद हमें दिखाते हैं कि चश्मिश बंदा क्यूट गर्ल को कोने में लेके जाता है और उससे कुछ तो बातें करता रहता है। फिर हमें ये मालूम पड़ता है कि जो क्यूट गर्ल है वो उसको स्टोरी बताती है कि एक दिन क्या होता है कि बहुत सारे लड़के लोगों ने ब्राउन गर्ल को घेर के रख लिया होता है, तो हमारी क्यूट गर्ल जाती है उन सबको धक्का मार के वहां से ब्राउन गर्ल को बचा के निकलती है। लेकिन जैसे वो निकल रही होती है तभी उसमें से एक बंदा बोलता है अबे ओए तुझे पता भी कि तू किस बंदी की हेल्प कर रही है, ये बंदी हम लोग की गर्लफ्रेंड जैसी है, इस, इसको हम लोग पैसे देते हैं और ये हम लोग के साथ रेंट गर्लफ्रेंड की तरह गर्लफ्रेंड बनकर चलती है, तो ये कोई अच्छी लड़की नहीं है, ऐसा बोलते हैं वो लोग। लेकिन यहाँ पे ब्राउन गर्ल इसके साथ भाग के निकल लेती है। फिर लोग बेंच पे बैठे होते हैं और ब्राउन गर्ल उसको पूरी स्टोरी बताती है कि ऐसी ऐसी बात है, प्लीज तुम किसी को कुछ मत कहना। तो वो कहती है कि मैंने ये बात किसी को नहीं बताई और मैंने कोई प्रॉमिस नहीं ब्रेक किया, लेकिन इसको ये बात पता कैसे चल गई। ये सब सुन के चश्मे बंदा बोलता है कि देखो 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 ऐसा भी हो सकता है कि उसने जानबूझ के ये बात लिखा हो सिंपैथी कलेक्ट करने के लिए, जरा तुम देखो उसके पास, वो इस वक्त मेन कैरेक्टर से बैठी हुई है और उसका प्यार चाह रही है, वो तुम्हें अपने आप से दूर कर रही है। उसने अपने बारे में ही ये कहानी लिख दी होगी और पूरा पूरा ब्लेम तुम्हारे ऊपर डाल दिया। क्यूट गर्ल तुम समझ रही हो, वो तुम्हारे ऊपर गेम खेल रही है, ऐसा बोल के वो चश्मिश बंदा हमारी क्यूट गर्ल के दिमाग को खराब कर रहा होता है। फिर यहाँ पे हमारी स्कूल गर्ल्स अपने बातें करती है, कहती है कि कैसे अब तक गेम में बहुत सारे डिफरेंसेस आ चुके हैं, सबके बीच में दरार पैदा हो गई है और जो हमारी क्यूट गर्ल है वो अभी सबका टारगेट बन चुकी है, क्योंकि सबको लग रहा है कि उसने हमारी ब्राउन गर्ल के बारे में धोखा दिया है। लेकिन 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 इन सबका मास्टरमाइंड अब तक शांत है, हमारा मेन कैरेक्टर, उसके पास क्या उसके दिमाग में चल रहा है ये किसी को नहीं पता। फिर इसके बाद हमें हल्की हल्की आवाज आती है कि तुम लोग सब टूट जाओ टूट जाओ, इसे तो मैंने वो दो मिलियन येन चोरी किए थे। तो क्या अभी हमें रिवील होने वाला है कौन इनके बीच में धोखा देने वाला है? तभी हमें फ्लैशबैक दिखाते हैं कैसे जब स्कूल के बाद सब लोग बैठे होते हैं स्कूल के ट्रिप के लिए, स्कूल खत्म हो चुका होता है, तभी हमारी जो क्यूट गर्ल होती है उसको टीचर के केबिन में बुलाया गया होता है। तो वो बोलती है कि सब लोग शांत रहो, मैं जा रही हूँ टीचर के केबिन में और जाने के पहले मैं मेरा ये पैसे मेरे लॉकर में रख के जा रही हूँ। ऐसा वो गधी की तरह सबके सामने बोल के निकल लेती है। वो लॉकर में पैसे रखती है और निकल जाती है। फिर कुछ टाइम बाद हमारा जो येलो बॉय होता है वो अपने एक दोस्त से बुक मांगता है पढ़ाई करने के लिए। तो वो बोलता है भाई तुम ये लो तुम्हारा बुक, लेकिन तुम तुम्हारे फ्रेंड मेन कैरेक्टर से क्यों नहीं मांग रहे? तो वो बोलता है कि मेन कैरेक्टर इस वक्त थक चुका है और वो सो रहा है, इसीलिए तो वो दूसरे बंदे से बुक मांग के पढ़ाई कर रहा होता है। इतने में एक बंदा उठता है अपने सीट से और वो भाग भाग के जा चाहता है उसके लॉकर के पास। तभी वो टकराता है हमारी ब्राउन गर्ल के साथ और ब्राउन गर्ल के हाथ से एक पेन निकलता है और उस, उस बंदे या बंदी की गाल को काट देता है। तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि ब्राउन गर्ल असल में मांगा वांगा लिखती है। तो वो कहती है अरे तुमने देख लिया, तुम किसी को बताना मत कि मैं मांगा लिखती हूँ, ठीक है। ऐसा बोल के यहाँ से अपने मांगा को अपनी जेब में रखती है, बोलती है अरे मेरे पेन के तुम्हारे गले पे कट गया, गाल पे कट गया, प्लीज मुझे माफ कर दो। इतने में हमें दिखता है कि उस इंसान ने हमारी क्यूट गर्ल जो कि होती है सावारागी उसके लॉकर को खोल के उसमें से पैसे निकाल लिए होते हैं और वो कहता है कि नहीं कोई बड़ी बात नहीं, मुझे नहीं लगा कि तो एक दो दिन में ठीक हो जाए, ऐसा बोल के वो यहाँ से निकलता है। फिर हमें ये मालूम पड़ता है यहाँ पे ये लोग अपने वापस से फ्लैशबैक के बाहर आते हैं और हमें मालूम पड़ता है कि ये इंसान कौन है। ये बोलता है आह, तो येलो बॉय तुम मेरी बंदी को मेरे से दूर खींच रहे थे है ना, लेकिन मैंने मेरे मैनिपुलेशन से उसे अपने पास वापस से ला दिया है। By the way plastic surgery उसने क्यों कराई थी? क्योंकि उसके चेहरे पे एक बार उसको मुक्का लग गया था, जिस वजह से उसका चेहरे पे दाग आ गया था, वो निकालने के लिए उसने प्लास्टिक सर्जरी कराई थी। ये बात को मैंने यूज करके तुम लोग को येड़ा बना दिया है। अब मेरी क्यूट गर्ल मेरी ही रहेगी और मैंने एक एक करके सबके बारे में उल्टी सीधी चीजें लिखी है। मेरे को हर एक के बारे में हर एक चीज जो पता है, मैं तुम सबके ऊपर हमेशा ध्यान रखता था। जैसे कि जब क्यूट गर्ल अपने घर में जाती तो मैं उसका पीछा करता था। मैं यही हूँ चश्मिश बॉय, भाई लिटरली चश्मिश बॉय एक स्टॉकर निकला। उसने हमारी क्यूट गर्ल के लॉकर की चाबी बना के रखी थी एक्स्ट्रा, प्लस उसने क्यूट गर्ल को एक अलार्म थेफ्ट दिया था जिसके अंदर उसने एक माइक्रोफोन लगा के रखा था, जिसकी वजह से वो हर एक चीज सुन सक रहा था। जब क्यूट गर्ल ने बात किया था हमारी ब्राउन गर्ल के साथ, तभी उसको मालूम पड़ा कि ब्राउन गर्ल के साथ क्या क्या हुआ है। इससे उसको मालूम पड़ा कि ब्राउन गर्ल लड़कों को डेट करती थी और यही सब चीजें सुन के उसने सबका सब झूठ झूठ लिखा। मतलब भाई डेफिनेटली हरामी इंसान तो इसके अंदर चश्मिश बॉय ही है। चश्मिश बॉय बोलता है कि हाँ अब मेरी क्यूट गर्ल मेरे पास ही रहेगी, ऐसा बोल के वो हंस रहा होता है। और हमें ये भी दिखाता है कि उसके गाल पे हल्का सा वो कट बना हुआ रहता है। आई मीन ब्रो ये इतना खतरनाक एनिमे भाई, एक एक एपिसोड के साथ मुझे और पसंद आ रहा है। फिर वो कहता है कि अब हमारे बीच में कोई दोस्ती नहीं रहेगी और जब हमारी क्यूट गर्ल अकेली हो जाएगी तब मैं उसके लाइफ में आऊंगा एक नाइट बन के और उसे मेरे पास रखूंगा।
क्यूट गर्ल तुम मेरी हो और मेरी ही रहोगी, ऐसा करके वो एकदम क्रीपी सा स्माइल करता है, जिससे मुझे ये तो समझ गया भाई ये आदमी डेफिनेटली बहुत हरामी है और अब इस एनिमे में और मजा आने वाला है। फिर इसके बाद हमारी टोका जैसी दिखने वाली बंदी कहती है कि भाई ये बैड माउथ वाला गेम तो हमें ऐसे ही खेलना पड़ता है, और लेकिन इनके बीच में दुश्मनी का बीज तो पहले वाले कुकरी सान वाले गेम से ही आ गया था, और उसके बाद तो भाई उस बंदे ने बस इन लोग की हालत खराब करी है और कुछ नहीं। मीनवाइल यहाँ पे हमारा चश्मिश बॉय हमारी क्यूट गर्ल के साथ बात कर रहा होता है, बोलता है तुम्हें क्या लगता है कि किसने उसके बारे में झूठ बोला होगा? तो हमारी क्यूट गर्ल बोलती है मुझे नहीं पता, मैंने नहीं लिखा था उसके बारे में। तो हमारा ये बंदा कहता है तुम टेंशन मत लो, तुम यहाँ की विलन नहीं हो, मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम बहुत अच्छी हो और कोई बात नहीं, हम हमारी दोस्ती वापस से ठीक कर ही लेंगे, तुम मेरी इतनी अच्छी दोस्त जो हो। लेकिन वो अपने मन में कहता है कि आह मेरा प्लान तो कामयाब हो ही गया, पहले मैंने क्यूट गर्ल की दोस्ती खराब की ब्राउन गर्ल के साथ, और अब मैं ब्राउन गर्ल की दोस्ती खराब करूंगा क्यूट गर्ल के साथ, इन दोनों के बारे में उल्टा सीधा लिख के। मतलब मेरा ब्रेन कितना अच्छा है यार, ऐसा बोल के चश्मिश बंदा अपने आप को बहुत हाइप अप कर रहा होता है। फिर हमें मालूम पड़ता है कैसे उसने ये सब काम किया था, और वो उसके कान में कहता है पर सुनो तो, क्या हो अगर हमारी ब्राउन गर्ल ने खुद ही अपने बारे में ये लिख दिया हो तो, ताकि वो अपने मेन कैरेक्टर का दिल जीत सके। देखो तो वो लोग कितना क्लोज आके बैठे हैं, ऐसा वो हमारी क्यूट गर्ल के कान में बोलता है और वो उसके दिमाग को खराब कर रहा होता है। और ये देख के क्यूट गर्ल को गुस्सा आता है और वो कहती है कि ये तो बहुत गलत है, और फिर उसको सब स्ट्राइक होता है कैसे हमारी ब्राउन गर्ल को भी वो बंदा पसंद है वगैरह वगैरह। मीनवाइल यहाँ पे हमारा माने वो मस्त पेपर प्लेन बना के उड़ा रहा होता है, भाई ये बंदा तो मजे ले रहा है इनकी लाइफ खराब होते हुए देखता हुआ। फिर चश्मिश बोलता है कि देखो तो मुझे कितना बुरा लग रहा है मेन कैरेक्टर जिसका नाम यूइची है, वो इस वक्त उस लड़की को बचा रहा है जो कि उसके दिल को झूठी तरीके से जीत रही है। सोचो उस पर क्या बीत रही होगी, उसे लगा कि वो एक अच्छी लड़की के साथ, लेकिन वो उस लड़की के साथ जिसने उसका झूठ बोल के उसका दिल जीता है। अभी तुम्हें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए क्योंकि तुम्हें भी तो उससे प्यार है, है ना सावारागी। बाय the way सावारागी हमारी क्यूट गर्ल का नाम है, और जो चश्मिश बंदा है उसका नाम तेंजी है, और तो और हमारा जो ये येलो बाल वाला बंदा है उसका नाम शिबे है, और ब्राउन गर्ल का नाम कोकोरोगी है। अगर मैं इनका नाम भूल गया तो आप लोग को अभी याद रहेगा। फिर ये सब सुनते हुए इनकी बातें सुन के हमारा मानेबू बहुत गुस्सा होता है, बोलता है, अरे भाई तुम गेम कंटिन्यू करो ना, क्या टाइम पास करो तुम लोग यार। इसके बाद अंदर जाता है हमारा चश्मिश बंदा, क्योंकि उसको हमारे मेन कैरेक्टर ने बोला होता है। वो अंदर जाता है और बोलता है अब मैं क्या करूं, मैं किसके बारे में उल्टा सीधा लिखूं, हाँ मैंने इनकी फ्रेंडशिप तो खराब कर ही दी है, अब मुझे नेक्स्ट स्टेप लेना चाहिए। लेकिन रुको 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 रुको, अगर हम लोग स्कोर बोर्ड को देखें तो अब तक मेरे बारे में किसी ने भी कुछ भी गलत लिखा नहीं है, तो इस बार मैं अपने बारे में गलत लिखता हूं ताकि इन लोग को मेरे ऊपर शक आए ही नहीं। ऐसा बोल के वो अपना नोट लिखता है और अंदर डाल के बाहर आने वाला होता है। लेकिन तभी वो देखता है कि अब तक सिर्फ दो मिनट और पंद्रह सेकंड हुए होते हैं, उसको इस रूम के अंदर तीन मिनट निकालने पड़ते हैं ताकि वही एक रूल है। फिर तीन मिनट के बाद जब हमारा चश्मे बंदा बाहर आता है तो वो देखता है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे हमारे मेन कैरेक्टर ने क्यूट गर्ल को एक चमाट मार दिया, क्यों? और वो कहता है कि तू ऐसा बोल भी कैसे सकती है क्यूट गर्ल कि तेरी दोस्त खुद ही खुद के बारे में ऐसा लिखेगी, ब्राउन गर्ल ने खुद ही खुद के बारे में ऐसा नहीं लिखा है, तुझे ये सब नहीं समझ में आता है। ऐसा बोल के उसको चमाट मार के वो यहाँ से निकलता है। और तभी वो कहती है कि मुझे पता है ब्राउन गर्ल जानबूझ के ऐसा कर रही है, वो तेरा दिल जीतना चाहती है और ये चीज तू नहीं समझ। तभी ब्राउन गर्ल रोते रोते हंसती है, बोलती ऐसी बात नहीं है, मैं इसका दिल नहीं जीतना चाहती। और ये सब देख के चश्मिश बंदा हंसते हुए कहता है आ भाई जो तीन मिनट में अंदर था उसमें क्या कलेश पे कलेश हुआ है यहाँ पे, भाई ये तो बहुत सही है। फिर इसके बाद हमारी क्यूट गर्ल बोलती है मैंने प्लास्टिक सर्जरी इसलिए कराई थी क्योंकि मेरे मुंह पे एक चोट लग गई थी और कुछ नहीं।
तुमने उसके बारे में क्यों लिखा? ये सुन के येलो बॉय को बड़ी खुश होती है, बोलता अच्छा तो तुम मतलब बदसूरत नहीं थी ना ये यात्ता देसे ने, ऐसा बोल के खुश हो जाता है। मतलब ब्रो क्या कर रहा है, यहाँ पे झगड़ा हो रहा है और तू अपने खुद के दिल को बचा रहा है, डूड शट अप। मीनवाइल यहाँ पे हमारी ब्राउन गर्ल फिर से रोने का नाटक करती है और सब लोग को दिखता है कि जो हमारी क्यूट गर्ल है वो अपने आप ही यहाँ पे दूर हो रही है। और ये देख के चश्मे बोलता है आह बस यही तो मैं चाहता था कि क्यूट गर्ल को तुम लोग अपने आप से दूर करो ताकि मैं उसे मेरे करीब ले आऊं, वो मेरी है और मैं उसे अपने आप से नहीं छोड़ूंगा। फिर हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में क्यूट गर्ल गई होती है ब्राउन गर्ल के पास उससे चीजें क्लियर करने के लिए, लेकिन इतने में ब्राउन गर्ल उसकी बात नहीं मानती और इसी बीच में उनके बीच में अनबन होती है और इसीलिए उसे चमाट पड़ जाती है। जिस चीज का फायदा उठा के चश्मिश बंदा उसके कंधे पे हाथ रखता है और बोलते तू उसे भूल जा और मेरे पास आ जा, आखिर मैं तेरा ध्यान जो रखूंगा, तुझे भी पता है कि मैं कितना अच्छा हूँ। और ये सब देख के भाई चश्मिश बंदा बड़ा खुश हो गया होता है, वो बोलता है कि let's go, अब ये बंदी मेरी हो गई है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी स्कूल गर्ल्स बात कर रही होती है कैसे यहाँ पे हमारे तेंजी मतलब चश्मिश बंदे ने क्यूट गर्ल को अपने पास रख लिया है। मीनवाइल हमारे मेन कैरेक्टर ने ब्राउन बंदी को अपने पास रखा है और येलो बॉय तो भाई वो अपनी दुनिया में अकेला ही घूम रहा है। भाई इसके लिए मुझे बड़ा बुरा लग रहा है, इसके पास कोई है ही नहीं यार साथ में, इसको पहले दूर कर दिया और यहाँ पे ये बैठा हुआ है। भाई तू एक काम कर, तू जा और तू मानेबू के साथ अपना टाइम पास कर ले, एटलीस्ट कोई तो रहेगा तेरे पास। एंड क्या पता मानेबू तो तुझे कोई एडवांटेज ही दे दे इस गेम के अंदर, भाई you never know. Well इसके बाद बारी आती है हमारी ब्राउन गर्ल की। ब्राउन गर्ल अंदर जाती है और फटाक से बाहर आती है। फिर हमारा मेन कैरेक्टर चाहता है, फिर चाहती है क्यूट गर्ल, एक एक करके सब लोग जाते हैं और ऐसे ही सिक्स्थ पीरियड खत्म होता है। और इसके बाद हमें यह मालूम पड़ता है कि इस बार दो लोग के बारे में किसी न किसी ने उल्टा सीधा लिखा है। तो दो ये सुन के तो हमारे चश्मिश बंदे को शौक लगता है, वो बोलते एक तो मैंने खुद ही खुद के बारे में लिखा था, दूसरा किसने लिखा, ये बड़े सोचने वाली बात होगी। चलो एटलीस्ट यहाँ पे कलेश खुद ही खुद ब खुद बन रहे हैं, मेरे को कुछ काम करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। फिर पहला जो कलेश होता है वो लिखा होता है कि जो हमारी क्यूट गर्ल है उसको लड़के लोग का अंडरवेयर पहनना बहुत पसंद है। तो ये सुन के हमारी क्यूट गर्ल को गुस्सा आता है और वो कहती है कि ओए ब्राउन गर्ल तो तूने ये लिखा है ना। तो ब्राउन गर्ल अपने मेन कैरेक्टर पे छुप के बोलती है हाँ हाँ तूने भी मेरे बारे में लिखा था वगैरह वगैरह। आई मीन ब्रो, किस लड़की को लड़कों के अंडरवेयर पहनने मजा आता है भाई, क्या मजा है उसमें। आई मीन मैं समझ सकता हूँ वो कंफर्टेबल होते हैं, बट स्टिल क्यों, लेट इट बी भाई, एनीमे है, देखते रहते हैं। फिर उसके बाद हमें ये मालूम पड़ता है दूसरा झूठ ये होता है कि जो हमारा चश्मे बंदा है वो अपने उम्र के बारे में झूठ बोल रहा है, वो असल में इन सबसे एक साल और बड़ा है। तो वो कहता है कि हाँ असल में मैं जब बचपन में छोटा था तो मेरा मतलब एक साल एक खराब हो गया था, इसलिए मैंने थोड़ा लेट स्कूल में एडमिशन लिया था, ये बात मैंने तुमसे छुपाई ताकि तुम लोग मुझे अपना सीनियर ना समझो। हाँ बाप रे, मेरे बारे में ये किसने लिखा होगा, ये कितना एम्बेरसिंग है, ऐसा वो नाटक करता है। मतलब ब्रो सबको पता है तूने खुद के बारे में लिखा, ठीक है, ज्यादा तेज मत बन। फिर वो कहता है ये बात तो लेकिन सिर्फ हमारी क्यूट गर्ल को पता थी, लगता है क्यूट गर्ल तुमने मुझे धोखा दिया है ना, हम तो चाइल्डहुड फ्रेंड्स थे, ऐसा बोल के क्यूट गर्ल को फिर से आइसोलेट करता है। मतलब ये बंदा लिटरली अपने दिमाग से खेल रहा है। तो क्यूट गर्ल कहती है अरे मैंने ऐसा नहीं लिखा, तो वो कहता है हाँ हाँ मुझे पता है, मैं तुम्हें ट्रस्ट करता हूँ, आ जाओ मेरे साथ, ऐसा बोल के उसको फिर से कोने में लेकर जाता है और उसको वापस से मैनिपुलेट करता है। लिटरली ये बंदा सबको दिखा रहा है कि क्यूट गर्ल जो है वो ट्रस्ट करने के लायक नहीं है और ये उसको बोल रहा है कि मैं तुम्हें ट्रस्ट करता हूँ। भाई ये तो मास मैनिपुलेटर वाला काम कर रहा है भाई, एक एक करके सबके दिमाग को मैनिपुलेट कर रहा है और हमारी क्यूट गर्ल को तो और ज्यादा मैनिपुलेट कर रही है। वेल फिर इसके बाद दो लोग को वोटिंग मिलती है 41 और 39%। फिर इसके बाद तो जो हमारा चश्मिश बंदा है वो आगे निकलता है और उसके पीछे हमारी जो क्यूट गर्ल होती है उसको एक स्पेशल चांस मिलता है और ये चांस होता है कि वो किसी भी एक बंदे को नॉमिनेट कर सकती है और उसके बारे में इंटरनल अफेयर्स कोई ना कोई अंदर से राज बाहर निकालेंगे, जिससे तुम्हें यह मालूम पड़ा कि वो बंदा असल में कितना क्लीन है और कितना खराब है। ऐसे बोल के तुम किसी को भी चूज कर सकते हो। ये सुन के चश्मिश बंदे का दिमाग खराब होता है, वो बोलता है वेट अ मिनट, अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो इन लोग को तो सब मालूम पड़ेगा कि मैं ही वो बंदा हूँ जिसने मतलब तोमोदाची गेम के लिए दो मिलियन येन को डाला हुआ था।
अगर इसने मेरा नाम लिया तो मैं फंस जाऊंगा, मेरे बारे में सारा का सारा सच बाहर आ जाएगा और जो मैंने इतनी मेहनत की है वो सब इन्हें पता चल जाएगा। ओ my God, please तुम मेरा नाम मत लेना, प्लीज तुम मेरा नाम मत लेना, ऐसे ही अपने मन में कह रहा होता है। वेल, इतने में हमारी क्यूट गर्ल सोचती है कि किसका नाम ले। वो कहती है कि मैं अगर ब्राउन गर्ल का नाम लूंगी तो उसके और बहुत सारे राज बाहर आ जाएंगे जो कि मैं नहीं चाहती। येलो बॉय के बारे में तो मुझे कुछ पता नहीं है और जो हमारा मेन कैरेक्टर है उसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं, मैं बस एक ही बंदे को यहाँ पे ट्रस्ट कर सकती हूँ और वो है हमारा चश्मिश बंदा, तो मैं चश्मिश के बारे में बोलूंगी। ऐसा बोल के वो आगे बढ़ने वाली होती है, चश्मिश का नाम लेने वाली होती है। लेकिन उतने में यहाँ पे हीरो की तरह एंट्री लेता है हमारा येलो बॉय। या येलो बॉय बोलते हैं अरे सुनो सुनो सुनो, तुम एक काम करो, तुम मेरा नाम ले लो क्योंकि मेरे बारे में तो किसी को कुछ पता है नहीं और मैंने कुछ गलत काम किया भी नहीं है, तो यहाँ पे लिटरली इन लोगों को कुछ मालूम नहीं पड़ेगा, तो एक काम करो तुम मेरा नाम ले लो। तो ये सुन के हमारी क्यूट गर्ल बोलती है ठीक है ना, तुझे चलेगा ना कि मैं अगर तेरा नाम लूँ तो, तो वो बोलता है हाँ पक्का। तो हमारी क्यूट गर्ल बोलती है ठीक है मैं शिबे का नाम लेती हूँ, तुम शिबे के ऊपर डिगिंग कर सकते हो। तो अगले ही सेकंड ये बोलता है शिबे तुम तो बहुत कुछ छुपा रहे थे, तुम्हें लगा कि तुम कॉन्फिडेंट हो है ना कि तुम्हारे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन देखो पीछे तुम्हारे डैड एक नंबर के बेकार आदमी है, वो करप्शन में काम करते हैं, इसीलिए तुम्हारी फैमिली इतनी अमीर है, वो लोगों से घूस लेते हैं, उसके साथ साथ वो हमेशा हर लड़की के साथ गलत गलत काम करते हैं। तुम्हारे डैड कोई अच्छे इंसान नहीं है। उसके साथ साथ उन्होंने रिसेंटली एक बहुत बड़ा कांड किया है जिसके ऊपर उन्होंने हजारों करोड़ रुपए खर्च किए हैं उस चीज को छुपाने के लिए। अब मैं ये सोच रहा हूं कि वो काम क्या है, क्या हम उसका भी राज बाहर निकाल दें शीबे। ये सुन के येलो बॉय का जो दिल टूटता है, येलो बॉय यहाँ पे जमीन पे गिर के ऑलमोस्ट ब्रेक डाउन ले, ले, ले रहा होता है, उसे समझ नहीं आता कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तभी हमारी क्यूट गर्ल्स कहती है कि भाई देखा तुमने जो हमारी ऊपर बैठी होती है स्कूल गर्ल्स, ये लोग कहती है कि देखा हमें हर एक इंसान के बारे में सब पता है और तुम्हें पता नहीं कि कैसे होता है कि जब तुम समझो कि जैसे किसी के फादर एक क्रिमिनल होते हैं तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि अरे वो बच्चे के फादर क्रिमिनल, तुम अपने बच्चे को उसके साथ मत खिलाओ। वैसा सेम इफेक्ट यहाँ पे हो सकता है। अब जब सबको पता है कि शीबे के फादर एक गलत इंसान है तो शायद सब लोग शीबे को अपने आप से आइसोलेट कर लेंगे और ऐसे ही वो बंदा अकेला हो जाएगा। यही यहाँ पे गेम प्लान था हमारा और इनका भी। वेल, इसके बाद शीबे यहाँ पे गिरा हुआ रहता है और हमारी क्यूट गर्ल उसके पास जाती है, बोलती है अरे शीबे तुम टेंशन मत लो, मुझे पता है कि तुमने कुछ गलत काम नहीं किया है। इतने में यहाँ पे चश्मिश बंदा आता है, बोलते ओए तू इस बंदे से बात मत कर, इसने जब इतने गलत काम किए तो हमें नहीं पता कि इंसान आखिर ट्रस्ट करने के लायक है भी कि नहीं। उसके साथ साथ इसके डैड ने रिसेंटली कोई बड़ा सा कांड छुपाने के लिए पैसे दिए, मुझे नहीं पता कि वो कांड क्या है, लेकिन मुझे लग रहा है कि इसी ने वो कांड किया होगा क्योंकि कोई भी डैड ऐसा करेगा। शिबे तू हमसे दूर हो जा, चल समझा कि नहीं, दूर है यहाँ से, साले पैसा दिखाता है हम लोग को, ऐसा बोल के चश्मिश बंदा इसको बहुत भड़कता है और वो यहाँ पे सबके बीच दरार लेके आके यहाँ से निकलता है। शिबे यहाँ पे डिस्ट्रॉय होकर गिरा हुआ रहता है। यहाँ तक कि हमारी ब्राउन गर्ल और तो मेन कैरेक्टर भी उससे बात नहीं कर रहे होते हैं और सब लोग यहाँ से चलते हुए उसको दूर छोड़ के निकल लेते हैं। मतलब भाई शिबे ने तो अपने पैर पे खुद ही कुल्हाड़ी मार दी भाई। तो अब हमारा क्या येलो बॉय इन सबको रोकने की कोशिश करता है, बोलते प्लीज मेरे दोस्तों मुझे छोड़ के मत जाओ मत जाओ, लेकिन वो लोग इसे छोड़ के निकल लेते हैं। I mean यहाँ पे अब येलो बॉय अकेला हो गया है और इसके बाद चश्मे बोलता है हाँ मेरा प्लान तो कामयाब हो ही गया भाई, तू गधा है येलो बॉय, तूने खुद ही यहाँ पे कूद के अपने को फंसा दिया। अगर इन लोगों ने मुझे चूज कर लिया होता तो, तो भाई पूरा प्लान बेकार हो गया था, लेकिन तू उसी के लायक है। <laughs> ऐसा बोल के वो हंसता है और इसके बाद हमें दिखाते कि 99% वोट मिला है हमारे येलो बॉय को और इसी से वो एकदम टॉप पे पहुंचता है और सेकंड रैंक पे आता है। और इस वक्त सब लोग येलो बॉय को हेट कर रहे हैं और वो नंबर सेकंड पे है। येलो बॉय यहाँ पे उदास होकर बैठा होता है। इसके बाद हमें नेक्स्ट राउंड में एक और सच मालूम पड़ता है जिसमें लिखा होता है कि हमारे येलो बॉय ने एक इंसान को मारा है। ये देख के तो भाई मेरी हवा टाइट हो गई। हम लाइक भाई येलो बॉय इतना शांत है, इसने किसको मारा है? और ये चश्मे बंदा बोलते भाई ये किसने लिखा है, तो मैंने भी नहीं लिखा था, ये झूठ है कि सच है, मुझे कुछ नहीं पता, ये कौन लिख दिया, कौन मेरे गेम में उंगली कर रहा है भाई, ये तो कुछ खतरनाक चीज हो रही है। और तभी हमें दिखाते कौन हो सकता है, ये कौन हो सकता है। और तभी वो पीछे घूमता है और देखता है कि हमारा मेन कैरेक्टर अपना ईवल स्माइल करते हुए खड़ा रहता है, भाई ये मुझे बहुत पसंद है, भाई ये बंदा बहुत ओवरपावर्ड है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी गर्ल्स बोलती है, ये सब हो क्या रहा है, किसने ऐसा बोला कि सच में इसने किसी को मारा है, हमें कुछ नहीं पता। और तो और ये बहुत खतरनाक सिचुएशन है भाई। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा चश्मे बॉय बोलता है कि इसकी जो स्माइल है और इसका ट्रस्ट है अपने दोस्तों में, मैं उन सबको लूटने वाला हूँ, ऐसा वो हमारी क्यूट गर्ल के बारे में बातें कर रहा होता है। और वो हमारे मेन कैरेक्टर के पास देख के अपने में गुस्से वाले रूप में आता है। फिर इसके बाद हमारा मानेबू येलो बॉय से पूछा कि तुमने सच में किसी को मारा है? तो वो कहता है नहीं ये झूठ है, तुमने मुझसे कहा था कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया और एक रूल में लिखा हुआ है कि अगर मैं तुम्हें बता दूं कि ये झूठ है तो तुम मुझे छोड़ दोगे, है ना, तो ये झूठ है, तुम चेक कर लो, तुम चेक चेक कर लो, ये झूठ है, ये झूठ है। तभी वो कहता है कि हाँ रूल तो कहता है कि अगर किसी ने तुम्हारे बारे में कोई झूठ चीज लिखी है और हमने उसे ढूंढ लिया तो उस बंदे को पेनल्टी मिलेगा, लेकिन प्रूफ दे कि ये झूठ कैसे है, प्रूफ कर हमें कि तूने किसी को नहीं मारा है। ये भी तुझे ही प्रूव करना पड़ेगा मेरे भाई, हम नहीं तो कुछ प्रूफ करने वाले कि सामने वाला झूठ बोल रहा है, तुम प्रूफ दो। और ये सुन के हमारे येलो बोलता है कि मैं प्रूफ कैसे दूं तुम्हें यहाँ पे कि मैंने किसी को मारा नहीं है कभी। वो कहता है कि मैं सच कह रहा हूँ, मैंने किसी को नहीं मारा, क्या तुम पागल हो, तुम्हारे पास कोई ना कोई रिकॉर्डिंग होगी, तुम्हें सब, तुमको तो सब कुछ पता है हमारे बारे में। वो कहता है हमें भले ही सब कुछ पता हो लेकिन हम तुमसे जानना चाहते हैं। चलो ठीक है एक काम करते हैं, हम पूछते हैं सर्वे से, सर्वे तुम क्या कहते हो? तो सर्वे कहते हैं नहीं नहीं नहीं, ये बंदे ने डेफिनेटली किसी ने किसी को मारा है। और हम लोग को मिलता है रेशो जिसमें 99% लोग कहते हैं कि इसने किसी को मारा है और इसको पनिशमेंट दो। तो ऐसे ही नंबर वन पे आता है 22 पॉइंट्स के साथ। और अब पूरी स्टोरी चेंज हो चुकी है। तभी हमारा मेन कैरेक्टर चाहता है और बोलता है ओए मेरे दोस्त मैं तुझ पर यकीन करता हूँ, मुझे पता है कि तूने ऐसा कुछ नहीं किया, तू क्योंकि ऐसा कर नहीं सकता क्योंकि तू एक ढक्कन है, ऐसा बोल के यहाँ पे खड़ा होता है और बोलता है चलो कोई बात नहीं, अब मैंने ये चीज ढूंढ लिया कि हम में से कोई एक है जो हमें धोखा दे रहा है और वो कौन है मुझे वो भी पता है, बस तुम लोग मेरे गेम के साथ खेलते रहो। फिर ये सुन के हमारे येलो बोलते अरे अच्छा ठीक है तो बता हमें कि कौन है वो बंदा जो हम हम लोग को फंसा रहा है, तू तुझे सब पता है ना? तो ये बोलते है अरे मुझे सब पता है, ठीक है ये एक स्ट्रेटेजी गेम है और इसे मुझे उसी तरह से जीतना है। प्लस अब वो बंदा जो भी है मैं उसे नाम इस वक्त नहीं लूंगा, बस तुम लोग मेरा बात सुनो और इस गेम को मेरी तरह से खेलते रहो। ये गेम बिल्कुल भी फेयर है ही नहीं। वो बोलता है कि इस गेम में सबसे बड़े लोग वो लोग जो लोग ऑडियंस इनको देख रहे हैं, और स्टार्टिंग में जब हम ये गेम खेल रहे थे तो हम लोग एक एक स्टेप एक साथ चल रहे थे तो हम लोग के ऊपर कर्जा पड़ रहा था। तो ये गेम को इन लोग को बैलेंस आउट करने के लिए स्टार्टिंग में इन लोगों ने कर्जे भर के रखे, लेकिन इस गेम के अदर हाफ में इन लोगों ने अच्छे अच्छे पॉइंट्स रखे। हम लोगों ने ये चीज देखा है कि जब भी हमारी क्यूट गर्ल को बीच में एक जगह पे माइनस फाइव हंड्रेड थाउजेंड का कर्जा हट गया था, उसका मतलब उसका पांच लाख येन का कर्जा हट चुका था। तो इसी तरह से मुझे पता है ये गेम बिल्कुल भी फेयर नहीं है। तभी हमारा मेन कैरेक्टर कहता है देखो जो सुकोरागिया गेम होता है उसमें हमेशा एक चीज इंपॉर्टेंट है कि इसमें आधे पॉइंट्स नेगेटिव होते हैं आधे पॉजिटिव होते हैं। तो अब तक शुरुआत में हमें बहुत सारे नेगेटिव मिल चुके हैं, इसका ये मतलब है कि आगे के सारे के सारे पॉइंट्स पॉजिटिव होने वाले हैं और यही इस गेम को फेयर और इंटरेस्टिंग बनाता है। अब तक हम लोग के लिए गेम बहुत अनफेयर था क्योंकि हम लोग को सिर्फ नेगेटिव पॉइंट्स ही मिले हैं। अब हम आगे जाएंगे तो हमें फेयर फेयर पॉइंट्स मिलने वाले हैं। तो तुम लोग एक काम करो, मेरी बात सुनो और मेरे साथ खेलो, जैसे जैसा मैं कहूंगा वैसा वैसा तुम लोग करो और इस तरह से हम लोग जीत जाएंगे। इनको बैलेंस आउट करना ही पड़ेगा इन सबको, सारे माइनस नेगेटिव वाले जो भी हमको येन का लॉस पड़ रहा है वो सब पॉजिटिव हो जाएगा। बाय टाइम हम लोग एंड में पहुंचेंगे हम लोग का लॉस जीरो होना चाहिए। फिर वो बोलता है कि अब तुम लोग मेरा प्लान सुनो, अब हम क्या करेंगे ना, हम सब लोग खुद के बारे में भी गलत चीज लिख सकते हैं। तो हम लोग का नया प्लान ये होने वाला है कि जितने भी लोग फर्स्ट पोजीशन पे, जो फर्स्ट पे है वो अपने नोट को ब्लैंक रखेगा और उसके नीचे के जो सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ पे लोग हैं वो लोग खुद के बारे में गंदा चीज लिखेंगे। इससे क्या होगा, इससे सबके पॉइंट्स इक्वलाइज होते रहेंगे।
सामने वाला बंदा एक एक पॉइंट आगे आएगा और बाकी लोग नीचे के लोग दो दो तीन तीन पॉइंट आगे आएंगे और एक साथ हम लोग आ जाएंगे। फिर इसके बाद जैसे सब लोग एक सिंगल लेवल पे पहुंच जाएंगे तो हम लोग एक एक करके आगे बढ़ेंगे। ये प्लान सुन के सबको बहुत मस्त लगता है, सब बोलते हैं हाँ ये प्लान बहुत अच्छा भी है। और हाँ अगर इसमें से कोई बंदा हम लोग को झूठ बोलेगा तो हम लोग उसे पकड़ भी लेंगे, क्योंकि हम लोग तो खुद ही खुद के बारे में लिख रहे हैं और जहां पे जिस बंदे ने खुद के बारे में नहीं लिखा वहां पे हम समझ जाएंगे कि ट्रेटर कौन है, ट्रेटर हम लोग को इस वक्त धोखा दे भी नहीं सकता। ये प्लान बहुत मस्त रहता है और ये प्लान के बारे में सब लोग सुन के कहते हैं बस परफेक्ट है ये, हम लोग इसे फॉलो करेंगे। लेकिन चश्मिश बोलता है नहीं मुझे ये प्लान बिल्कुल पसंद नहीं आया। तो वो बोलता है ऐसा क्यों? वो कहता है मुझे तुम में से किसी पर भरोसा नहीं है। तभी हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है अच्छा क्या तेरे पास कोई रीजन है कि तुझे ये प्लान पसंद नहीं आया, बता तो जरा। तभी वो बोलते हैं वो बात छोड़, तू मुझे ये बता कि तुझे पता है कि कौन ट्रेटर है? वो कहता है हाँ मुझे ट्रेटर पता है कौन, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं। ये बोलते नहीं बताना मुझे ताकि हम सब लोग मिलकर उसके ऊपर फोकस कर सके। आई मीन चश्मिश तू कितनी भी कुछ है तुझे नहीं बताया ट्रेटर कौन है। वो कहता है कि तू समझ जा भाई, तू इतना इंटेलिजेंट है, इस पॉइंट पे हम लोग किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते, तू ऐसा क्यों ट्रस्ट कर रहा है? तो वो बोलता है भाई जितना बोल रहा हूँ उतना करना। फिर सब लोग वही काम करते हैं, नेक्स्ट पीरियड खत्म होता है और सब बोलते हैं कि हाँ हमने अपने बारे में लिखा है, हमने अपने बारे में लिखा है। फिर जैसे ये लोग की बारी आती है तभी हमारा मानवी बोलता है कि इस बार मुझे टोटल दस कार्ड मिले हैं, क्या तुम लोगों ने रूल्स के ऊपर ध्यान नहीं दिए थे? मैंने कब बोला कि तुम लोग को सिर्फ एक ही कार्ड लिखना है, जो चाहे वो उतने कार्ड्स लिख सकता है। तो अब हम देखते हैं कि किसने क्या किया। आई मीन हमारे मेन कैरेक्टर का प्लान यहाँ पे फ्लॉप हो गया मेरे भाई। इसने सोचा था कि सब लोग अपने नाम पे लिख देंगे कि भाई मैं खुद की बेइज्जती कर रहा हूँ, मैं खुद की बेइज्जती कर रहा हूँ, लेकिन जो ट्रेटर है उसने खुद की बेइज्जती तो की, लेकिन उसने बाकी लोग की भी बेइज्जती यहाँ पे कर दी। और अब इन दस कार्ड में भाई बहुत मजा आने वाला है। ये देख के मेन कैरेक्टर हवा छूट जाती है और चश्मे बोलता है हाँ तुझे लगा तू मेरे को आउटस्मार्ट करेगा, साले मेरे को बहुत दिमाग है, तेरे प्लान में बहुत सारे होल्स थे। तभी चश्मे बोलता है ठीक है याद है तूने मुझसे वादा किया था कि अगर तेरा प्लान काम नहीं करेगा तो तू हमें बताया कि हम में से ट्रेटर कौन है। तो बोलता है कि चल अब तेरा प्लान काम नहीं किया और बता हम में से ट्रेटर कौन है। तो ये बोलता है बट मैंने ये सोचा नहीं था कि ऐसा भी कुछ है। वो बोला नहीं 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 तुझे बताना पड़ेगा ट्रेटर कौन है। तो हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है कि देखो सच बोलो तो मैं झूठ बोल रहा था, मुझे पता नहीं है कि ट्रेटर कौन है, मुझे लगा कि अगर हम लोग मेरा प्लान यूज करेंगे तो शायद से हम सब बच के आगे निकल सकते हैं, मुझे नहीं आइडिया कि ट्रेटर कौन है। तो वो बोलता है कि अच्छा तो तूने हमसे झूठ बोला, इसका ये मतलब है कि हम लोग भी तेरे को ट्रस्ट नहीं कर सकते। आई मीन सच बोलूं तो यहाँ पे ये चश्मिश बंदा जो दिमाग चला रहा है भाई, वो लिटरली हर एक चीज को आगे पीछे तोड़ रहा है। ऐसा बोल के वो अपनी क्यूट गर्ल को अपने पास से दूर लेकर जाता है और बोलते हैं अब मैं तुम में से किसी के पास नहीं आऊंगा, मैं और मेरी क्यूट गर्ल साथ में रहेंगे, अब हमारी दोस्ती खत्म हो चुकी है, समझे तुम लोग, हम लोग अभी वैसे दोस्त नहीं रहे, तुम लोगों ने इसको खराब कर दिया वगैरह वगैरह। ऐसा करके वो यहाँ पे इमोशनल अत्याचार कर रहा होता है इन लोग के ऊपर। और वो कहता है क्यूट गर्ल मेरा हाथ पकड़ो, मेरे साथ चलो। फिर क्यूट गर्ल उसके साथ जाती है और हमारे चश्मे बोलता है आखिर मैं जीत गया, क्यूट गर्ल मेरी हो गई है, अब मेरे और क्यूट गर्ल के बीच में कोई कभी भी नहीं आ सकता, क्यूट गर्ल तुम मेरी जो बन चुकी हो। फिर हमें याद आता है इसका बैक स्टोरी। वो कहता है मैंने कितना टाइम से कोशिश किया ये सब करने का और अब मैं मेरा बदला ले सकता हूँ क्यूट गर्ल से, जमाने बीताए हैं मैंने इस चीज के ऊपर, मैंने सालों से मेहनत की और अब क्यूट गर्ल तुम जब इतने वनरेबल स्टेट पे आ चुकी हो तो अब मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय करूंगा। यहाँ पे हमारी गर्ल्स बोलते कि आह तो लगता है ग्रुप सी खत्म हो रहा है। फिर इसके बाद लोगों का ऐसे ही धीरे धीरे चलता रहा, किसी ने किसी का भरोसा नहीं किया और हमें एंड में पहुंचा देते हैं ये लोग, जहाँ पे क्यूट गर्ल एकदम गोल के पास पहुंच चुकी होती है, एक और पॉइंट उसे मिलेगा तो वो नीचे गिर जाएगी नेक्स्ट राउंड में। तभी हमारा चश्मिश बंदा कहता है कि ओए क्यूट गर्ल तू बुरा मत लगा, चाहे कुछ भी हो मैं हमेशा तेरे साथ ही रहूंगा, और वो अपने मन में हंस रहा होता है। ये लोग कहते हैं कि अब तो कुछ नहीं हो सकता, अब तो ये गेम खत्म ही हो चुका है। तभी हमारी टोका बोलती है वेट अ मिनट, रुको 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 रुको, इसको रिवाइंड करो। ओ my God, मेन कैरेक्टर तो कितना दिमाग वाला है, इसने लिटरली हमारे आंखों के सामने हम सबको धोखा दिया है। और तभी हमारा मेन कैरेक्टर यूइची स्माइल करता है। मतलब भाई इस बंदे ने क्या किया, मुझे गूजबम्स आ रहे हैं। इसने ऐसा क्या किया कि जो हमारी टोका जैसी दिखने वाली बंदी को दिख गया और हम लोग को नहीं दिखा। अब भाई प्लीज रिवील कर दो कि इसने ऐसा किया क्या है। वो कहते हैं कि इस गेम में हमने किसी इंसान को नहीं लाया, हम एक मॉन्स्टर को लेके आए। यूइची इस गेम के अगले लेवल पे है। और तभी यूइची हाथ ऊपर करता है, बोलता है एक मिनट, मेरे पास एक आइडिया है, मैं आप लोग से मजाक नहीं कर रहा। इस सीन को देख के मुझे सच में गूजबम्स आ रहे हैं मेरे ब्रो, ये एनिमे कितना अच्छा है। वो कहता है कि रुको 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 रुको, अब तो ट्रेटर अपने आप को खुद ब खुद एक्सपोज कर ही देगा। तो वो कहता है तुम क्या बात कर रहे हो, और अभी हम कुछ भी करें हम लोग आगे नहीं जा सकते। वो बोलता है तुम टेंशन मत लो, मुझे पता है सब लोग यहाँ पे कंफ्यूज है और हम लोग हमारी क्यूट गर्ल को गोल की तरफ पहुंचने से नहीं रोक पाएंगे, लेकिन तुम्हें पता नहीं कि यहाँ पे एक पेनल्टी, कोई एक बंदा अगर झूठ बोले तो डायरेक्टली फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा। तो अगर हम इस वाले पेनल्टी को मेरे पुराने वाले स्ट्रैटेजी के साथ जोड़ दे कि अगर हम खुद ही खुद की बेइज्जती करें तो हम सबके सब पेनल्टी पा के नेक्स्ट राउंड पे पहुंच जाएंगे और हम पांचों के पांचों एक साथ नीचे कूदेंगे नेक्स्ट वाले लेवल पे। तो किसी को कुछ लॉस है ही नहीं, है ना। लेकिन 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 यहाँ पे हर एक को लेके सारे के सारे लोग नेक्स्ट राउंड पे जाएंगे सिवाय उस ट्रेटर, क्योंकि वो तो कुछ गलत लिखेगा नहीं, तो इससे हमें समझ जाए कि ट्रेटर कौन है और हम सब बच जाएंगे। तो हम ये कर सकते हैं। ऐसा बोल के सबके हाथ में एक एक चिट्ठी देता है और बोले चलो तुम लोग स्टार्ट करो, चश्मिश बॉय पहले तू जा, ठीक है। और वो कहता है कि जो ट्रेटर है उसने डेफिनेटली ये गेम इसीलिए खेला ताकि वो हम सबकी दोस्ती को खराब कर सके, तो वो डेफिनेटली यहाँ पे भी कुछ ना कुछ करेगा। तो जो भी रियल ट्रेटर है वो पेनल्टी तो पाएगा नहीं, तो वो अपने को बचा के यहाँ से निकल लेगा। लेकिन उसके साथ साथ हमें पता चल जाएगा वो ट्रेटर कौन है और वो अकेला यहाँ से जाएगा। और हम में से उस बंदे को बस ये लिखना है कि मैंने हमारी पूरी टीम को एलिमिनेट किया था तोमोदाची गेम को खेलने के लिए, मैंने ही उनको इलेक्ट किया था। और देखो हम सब झूठ बोलेंगे लेकिन वो एक बंदा सच बोल रहा होगा, तो जो भी झूठ बोलेंगे वो लोग यहाँ से आगे निकल लेंगे। और हाँ, तोमोदाची गेम वालों को तो पहले से पता है किसने हम सबको इलेक्ट करके रखा, तो उन्हें पता है कि कौन यहाँ पे करा। और ये सुन के भाई चश्मिश बॉय का दिमाग फटता है, क्योंकि चश्मिश बॉय ने ही इन लोगों को इलेक्ट करके रखा था ये गेम खेलने के लिए। पर बाकी सब जब ये सेम चीज अपने अपने नोट में लिखेंगे तो वो लोग तो एक तरह से झूठ बोल रहे हैं, और ये बात गेम को पता है, तो गेम बोला तुम लोगों ने अपने बारे में झूठ बोला, इसका मतलब तुम लोग पेनल्टी भरो। लेकिन चश्मिश बॉय तो सच बोल रहा होगा क्योंकि उसने सच में ऐसा किया है। ये एनिमे में दिमाग बहुत लगाना पड़ रहा है। तो ये सब सुन के चश्मिश बोलता है ठीक है तुम इसको मेरे हाथ में छोड़ दो। ऐसा बोल के चश्मिश बॉय अंदर जाता है और बोलता है ओ माय गॉड अब मैं क्या करूं, इसने मुझे फंसा दिया, मैं कुछ कर ही नहीं सकता, मुझे तीन मिनट के अंदर कुछ कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। ब्रो मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, अरे भाई मैं इस कार्ड में क्या लिखूं, हाँ मैं क्या लिखूं, मैं क्या लिखूं, चलो ठीक है मैं इसमें लिख देता हूँ, और अगर मैं फंस भी गया तो मैं जाके उनके सामने रो दूंगा, और वो लोग तो मेरे अच्छे दोस्त हैं, अगर मैं रोऊंगा उनके सामने तो वो लोग मुझे माफ कर देंगे, है ना, हाँ मुझे वो लोग माफ कर देंगे, मैं ऐसा रोने का नाटक करूंगा उनके सामने। ऐसे बोल के चश्मिश बॉय यहाँ पे एकदम से हड़बड़ा रहा होता है और ये बोलता है कि मैं उनके सामने रोऊंगा, उनको कहूंगा कि मेरी बहुत गलती थी, प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे पैसों की जरूरत थी, मुझे किसने ब्लैकमेल किया था, हाँ हाँ ये प्लान परफेक्ट है। अब तीन मिनट हो गए और मैं जाके अंदर चला जाऊंगा। ऐसा बोल के वो बाहर आता है। फिर इसके बाद एक एक करके सब लोग अंदर जाते हैं, बाहर आते हैं, और हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है चलो ठीक है, सबने अपना अपना एप्लीकेशन डाल दिया, सब बोलते हैं चलो ठीक है। इसके बाद हमारा चश्मिश बंदा रेडी होता है अपने आप को रुलवाने के लिए, वो बोलते हैं अब मैं रेडी हूँ। इसके बाद हमारा मानेबू बाहर आता है और बोलता है ठीक है मेरे पास सबके कार्ड्स है और लेट्स सी फाइनल राउंड में क्या हो रहा है। चश्मिश रोने की एक्टिंग करने ही वाला होता है कि तभी मानेबू कहता है कि वो इसमें सिर्फ एक ही कन्फेशन है, बाकी चार तो ब्लैंक नोट्स है। और ये सुन के चश्मिश बॉय बोलता है और इसमें लिखा है कि मैं हूँ वो इंसान जिसने तोमोदाची गेम के लिए अप्लाई किया था, मिसाशा तेंजी, मतलब चश्मिश बॉय।
ओ भाई, हमारे मेन कैरेक्टर ने क्या फंसाया इसे। चश्मे घूम के बोलते हैं इसका क्या मतलब है, तुम लोग ने ऐसा क्यों नहीं लिखा? तभी वो बोलता है ओए चश्मिश, मैंने कहा था ना मुझे पता है कि ट्रेटर कौन है और मैं उसे फंसाऊंगा, देख मैंने वही किया, तू ही ट्रेटर है मुझे पता था, इसीलिए बाकी लोगों ने कुछ नहीं लिखा। <laughs> ऐसा बोल के जो इसको फंसाता है भाई, और ये फिर यहाँ पे रोने का नाटक करता है, बोलते प्लीज मेरी बात तो सुनो, प्लीज मुझे माफ कर दो, ऐसा रोता है। और तभी हमारा मेन कैरेक्टर जाता है उसके टकले पे हाथ से, बोलता है दोस्त मत रो यार, तू मेरा दोस्त है, ऐसा बोल के उसकी मुंडी को ऊपर खींचा, बोलता है साले तूने ही ये सब काम किया ना, मुझे पता था, तुझे लगता है कि तू रो धो के यहाँ से बच के निकल जाएगा, तूने हमारी दोस्ती को खराब करने की कोशिश की और तू रो के यहाँ से अपने आप को बचाएगा, अब तू नहीं बचने वाला बेटे, तूने हम लोग की दोस्ती को खराब किया और तूने ही तोमोदाची गेम खेलने के लिए कहा था ना, अब तू नहीं बचने वाला। और यहाँ पे जो ये बंदा रोता है अपनी जान बचाने के लिए, वो उसको धक्का मार के नीचे फेंकता है और बोलता है कि अब तो तू गया बेटे। और इतने में यहाँ पे हमारी पिंक गर्ल और तो और टोका बड़े खुश हो रहे होते हैं। वो लोग कहते हैं कि भाई यहाँ पे इतना खतरनाक सीन कैसे हो रहा है, देखो यहाँ पे इसने तीन ट्रैप ड्रॉप किए थे, अगर तुम इस पूरे सीन को अच्छे से देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा ये बंदा कितना यूनिक है। फिर अब सब लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसने ऐसा किया कैसे, और वो बोले तुमने कैसे किया, तुमने कैसे किया, तो वो बोलता है मेरे पास एक प्लान था जो कि सेकंड गेम शुरू होने के पहले ही शुरू कर दिया था मैंने। मुझे ट्रेटर को ढूंढना था कि ट्रेटर कौन है। जब तुमने बताया था कि हमारी क्यूट गर्ल और तुम साथ में डेट कर रहे थे, उसके बाद मैं क्यूट गर्ल के पास गया और तभी मैंने उससे कहा कि तुम और मैं साथ में काम करेंगे और हम लोग बिल्कुल भी कम्युनिकेट नहीं करेंगे, हम लोग बात करते थे इन बैड माउथ वाले पेपर से। फिर हमारी टोका वाली बंदी कहती है कि तुम ध्यान से देखो कि इसने इसका पहला ट्रैप कैसे सेट किया था। तो पिंक गर्ल अंदर घुसती और देखती है कि अरे सबसे पहले हमारे मेन कैरेक्टर ने एक साथ दो पेपर उठाया, उसने पेन उठाया और लेकिन बाहर आके उसने कहा कि उसने एक ब्लैंक पेपर लीव किया। ऐसा बोल के उसने हमारी क्यूट गर्ल के कंधे पे हाथ रखा। तभी उसने दूसरे पेपर में जो भी नोटिस लिख के रखा था वो सब उसने क्यूट गर्ल के कंधे पे हाथ रख के उसको दे दिया। और ऐसे ही वो लोग कम्युनिकेट कर रहे थे पेपर के थ्रू। क्यूट गर्ल ने वो पेपर लिया, वो अंदर गई, उसने वो पेपर रीड किया और उसके अंदर जो लिखा हुआ था उसने वही किया। उसके अंदर उसमें उसने लिखा था कि याद है तुमसे मैंने कुछ समय पहले एक सीक्रेट बताया था जो मैंने कहा था कि तुम किसी के साथ शेयर मत करना, तुम वो सीक्रेट इसके अंदर लिखो, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें ट्रस्ट कर पाऊँ कि नहीं। तो हमारी क्यूट गर्ल वही करती है। फिर उसके बाद उसने एक दो और सीक्रेट लिखे और उसने कहा कि तुम खुद के बारे में भी एक सीक्रेट लिखो, तो उसने एक साथ वहां पे दो पेपर लिखे थे। फिर उसके बाद मेरे को ये चाहना था कि हमारी ब्राउन गर्ल ट्रेटर है कि नहीं, तो मैंने उसके साथ भी सेम चीज किया। फिर ये सुन के हमारे चश्मे बोले अच्छा तो तुम मतलब हम लोग को एक एक करके चेक करे तो तुम्हें ये कैसे मालूम पड़ा कि मैं ही ट्रेटर हूँ? उसने बोला कि देखो भाई मैंने एक एक करके सबको एलिमिनेट किया, जब मेरे को पता चला कि ब्राउन गर्ल ट्रेटर नहीं है तब मैं समझ गया तुम ही ट्रेटर। क्यों? क्योंकि भाई येलो बॉय तो ढक्कन है, वो ट्रेटर हो ही नहीं सकता। भाई ये एक डायलॉग इसको बहुत फंसा सकता है आगे, मेरे को ऐसा लग रहा है। उसने बोला कि जब हम फिफ्थ पीरियड में थे, जब तुमने उस लड़की को रुलाया था ब्राउन गर्ल को, तो मैं उसके पास गया, मैंने उसके कंधे पे हाथ रख हाथ पे हाथ रखा और मैंने उसके कान में कुछ कहा। मैंने उससे कहा कि देखो मैं और क्यूट गर्ल हम लोग साथ में काम कर रहे हैं और तुम्हारे हाथ में मैंने एक नोट रखा है, वो नोट तुम पढ़ लेना। और एक चीज, तुम्हारा जितना भी तुमने गलत काम किया है तुम्हारे पास में उससे कुछ ज्यादा गलत काम मैंने किए हैं, तो इस चीज को तुम भूल जाओ कि तुमने कुछ गलत काम किया होगा। और तो और अब मैं तुम्हें मेरे इंस्ट्रक्शन देता रहूंगा, तुम उनको फॉलो करती रहना। ये सुन के हमारी ब्राउन गर्ल कहती ठीक है। फिर इसके बाद वो कहता है कि मैंने क्यूट ब्राउन गर्ल से कहा था कि सुनो अभी तुम्हें नेक्स्ट वाले में क्या करना है ना, तुम्हें क्यूट गर्ल के बारे में एक सीक्रेट लिखना जो कि सिर्फ तुम्हें पता है। तो ब्राउन गर्ल ने वही किया। मैं उसे देख रहा था, वो गई अंदर और उसने वो सीक्रेट लिखा कि हमारी क्यूट गर्ल को लड़कों का अंडरवेयर पहनना पसंद है। इसके साथ मैं समझ कि ब्राउन गर्ल भी हमारे साथ ही है। बस इसके बाद क्या था, इसके बाद मुझे पता है कि भाई येलो बॉय तो ढक्कन है, वो तो ऐसा कर नहीं सकता, तो मैंने उसको ऐसे एलिमिनेट कर दिया। और फिर बचा तू।
अब तेरे को भी मैंने टेस्ट करने ही वाला था, लेकिन जब तेरे को याद है तू तीन मिनट अंदर गया था, जो तू फंसा हुआ था, और जब हम तू बाहर आया तूने देखा कि मैंने हमारी क्यूट गर्ल को एक चमाट मारा खींच के, तो ये मैंने उसके कान के नीचे बजा था, लेकिन मैंने उसके साथ साथ उसको एक नोट भी दिया था। फिर ये देख के हमारी टोका वाली बंदी बोली देखो यहाँ पे उसने उसका सेकंड ट्रैप लगाया था। फिर उसके बाद एक एक करके उसने सारे के सारे राउंड्स कंट्रोल किए कि पहले कौन जाएगा, दूसरा कौन जाएगा, तीसरा कौन जाएगा। उसने हर एक को अपने बातों पे, अपने इशारों पे नचाया है और इसके साथ साथ उसने इस गेम को आराम से जीत लिया। उसने बोला कि मैंने इन दोनों को फाइट करने के लिए भी लगाया, झूठा ही, पर इन लोगों को मैंने फाइट करने को लगाया। और उसके बाद बाकी सब तो बहुत आसानी से हो गया। जब मैंने बोला कि सब लोग एक एक करके खुद के बारे में बुरा लिखेंगे, वो भी मुझे पता कि कौन क्या करने वाला है, वो भी मेरे प्लान का हिस्सा था और तुम ही उसमें फंसे। उसने कहा कि मुझे पता है कि अभी इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े तो हम लोग का कर्जा बढ़ता रहेगा। मैं बस ये जानना चाहता था कि तू हम लोग को धोखा दे क्यों रहा है, क्या वो पैसे के लिए है कि तू हम लोग को क्यूट गर्ल के धोखा दे रहा है? वहां मुझे समझ तू हम लोग को पैसे के लिए नहीं क्यूट गर्ल के लिए धोखा दे रहा है, और बस उतना ही मेरे लिए काफी था। फिर हमारा चश्मे बोला तूने फिर रिवील क्यों नहीं किया कि मैं ही ट्रेडर हूँ? वो बोला कि अगर मैं रिवील कर देता तो भाई मजा नहीं आता ना, तू फिर उसके बाद जान गया होता कि भाई तू ट्रेडर, और उसके बाद तू गलत गलत चीज लिख लिख के लिख लिख के हम लोग को आगे फेंक देता और हम लोग आगे वाले गेम में फंस सकते थे, इसीलिए मैंने तुझे फंसाया और तुझे सबसे लास्ट में अंदर भेजा और ब्लैंक वाले नोट्स में भी सिर्फ तेरे को ही बोला मैंने। जब तू अंदर गया था अपना नोट लिखने के लिए तब मैंने इन सबको कहा कि ओए सुनो, अब तुम लोग जाके सिर्फ एक एक ब्लैंक नोट अंदर डाल दो और हम लोग ये गेम जीत जाएंगे। और ये इसका तीसरा और फाइनल ट्रैप था और इसी से इसने हमारे चश्मिश बंदे को फंसा दिया। फिर वो बोला जब मैंने दस नोट लिखे तब तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? तो बोला मुझे पहले से पता ये चीज, तुम्हें पता है कि तुमने कहा था कि हमारी क्यूट गर्ल ने एक बार सर्जरी कराया था और उसके साथ साथ मैं एक हफ्ते तक नहाया नहीं था, वो दोनों का दोनों नोट हमारी क्यूट गर्ल ने ही लिखा था, वो तूने नहीं लिखा था, समझा तू? तो मुझे उसका पता है कि मैं उसको इस एक सस्पिशन पे अपने आप फ्री नहीं कर सकता, मैं उसको और नोटिस किया और उसके बाद मैंने उसको फ्री किया। उसने उसकी फ्रेंडशिप का मेरे को प्रूफ दिया। तो ये बोलता है प्रूफ दिया, वो क्या प्रूफ है, क्या तुम देख रहे हो इन सबके पास कोई ना कोई चीज गायब है? तो वो कहता है गायब है, क्या गायब है? बिंगो, इन लोग का नेम टैग। और तुम्हें पता है कि नेम टैग तुम नहीं दे सकते किसी और को। उन लोगों ने उनका नेम टैग मुझे दिया और मैंने उनका नेम टैग के पीछे देखा ही नहीं कि उनका कितना डेप्थ है, तो इसलिए उनका कर्जा बढ़ा नहीं। उन लोगों ने मुझे ट्रस्ट किया, मैंने उनको ट्रस्ट किया। तो इसके साथ मैं समझा कि भाई ये लोग तो ट्रेटर नहीं है। और इसके बाद मैं समझा था कि भाई तुम ही ट्रेटर हो और तुम अब जा रहे हो यहाँ से दूर। फिर मैंने एक एक करके उन सबको उनका नेम टैग वापस से दे दिया और तो और मैंने उन्हें अपना भी नेम टैग दे दिया। तभी ये लोग फुटेज को पीछे करते और इनको दिखता कि फोर्थ पीरियड के टाइम पे हमारे मेन कैरेक्टर के पास उसका नेम टैग नहीं था। और इसके साथ साथ उसने सबसे दोस्ती करके उन लोग को उनका नेम टैग वापस देते भी गया। आई मीन ब्रो, क्या दिमाग लगाया बंदे ने भाई। फिर वो कहते कि ये बंदे ने लिटरली इनसे कहा कि अगर तुम लोग मुझे तुम्हारा नेम टैग दोगे तो मैं तुम्हें ट्रस्ट करूंगा, और उसने वैसा ही किया है। फिर ये सब देख के हमारी टोका वाली बंदी कहती है कि इस बंदे को इंसान के बारे में सब कुछ पता है कि उनका वीकनेस क्या है, उनकी टेरिटरी क्या है और उनको पैसे से कितना लगाव है, हर एक चीज इसे पता है, इसको रिलीजियस विलीजियस हर एक चीज के बारे में पता है। वो कहती है कि मुझे एक चीज से बहुत शौक लग रहा है कि लोग अभी भी स्माइल कर रहे हैं अपना नेम टैग देने के बाद। इस गेम के अंदर नेम टैग सबसे इंपॉर्टेंट है और अगर तुम नेम टैग देने के बाद भी स्माइल कर रहे हो इसका ये मतलब है कि तुम बहुत खतरनाक हो। और ये सब हमारा यूइची मजे से खड़ा होकर देखता है और ये कहते हैं कि आदमी आखिर है कौन, क्या हमने इस गेम के अंदर एक डिस्ट्रॉयर को ला दिया जो हमारे गेम को डिस्ट्रॉय करेगा? चश्मे बोले फिर तुमने मुझे क्यों फंसाया, तुमने मुझे क्यों नहीं अपने प्लान में रखा? वेल मैंने तुझे मेरे प्लान में इसीलिए रखा क्योंकि मुझे पता था कि तू ही ट्रेडर है, तूने मेरे किसी भी ट्रैप में कोई भी अलग चीज करा ही नहीं। वो बोलता है मैंने कहा मिस्टेक किया, बता मुझे बता। वो कहता है कहा मिस्टेक किया, तेरा मिस्टेक यही था कि तू मेरा ओपोनेंट बन गया बेटे।
तू मेरे सामने आया। नहीं नहीं नहीं, मजाक कर रहा हूँ। तेरा मिस्टेक ये था कि भाई जब हमारे दोस्तों के बीच झगड़ा हुआ तो तूने उन लोग के झगड़े को रोका नहीं, तो उल्टा तूने उस झगड़े में और फ्यूल लगाया, प्लस तू येलो बॉय के ऊपर हमले पे हमला करा, तूने हर वो मौका नहीं छोड़ा जहां पे तू आग लगा सके। और ये चीज देख के मैं समझ गया भाई तू अपने खुद के मन में नहीं है, तू कुछ और ही कर रहा है। बस वहीं से मैं समझ गया। और तो और हमने अपने सीक्रेट्स एक दूसरे को बताया, लेकिन हमने येलो बॉय को सीक्रेट नहीं बताया क्योंकि वो बंदे को सीक्रेट बताने के लायक वो है ही नहीं, क्योंकि ये बंदे के पेट में कुछ बात रहती ही नहीं है। ये येलो बॉय ये सुन के कोने में रो रहा होता है, लेकिन भाई यही तुम्हारे वीकनेस तुम्हारे स्ट्रेंथ में कन्वर्ट हो गया। और हमारा मानवी मस्त कोने में बैठ के पता नहीं क्या चौक से खेल रहा होता है। फिर ये सुन के चश्मे बोलता है कि भाई येलो तो आखिर गधा है ही, चलो ठीक है, आखिर चलो तुम लोग का पता चले कि तुम्हारे ग्रुप में ट्रेटर कौन है, वो मैं ही हूँ, चलो ठीक है। फिर मानवी आता बोलते बस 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 अब तुम्हारा काम खत्म, अब हम लोग गेम को शुरू करते हैं। और अभी ये गेम खत्म नहीं हुआ, तो भले तुमने ट्रेटर ढूंढ लिया लेकिन अभी भी जंप तो इस लड़की को ही मारना है, क्यूट गर्ल को। तभी हमारा मेन कैरेक्टर जाता है मानव के कान में कोई चीज बोलता है जो सुन के सबकी हवा टाइट होती है, यहाँ तक कि हमारी गर्ल्स बोलती है एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इस चीज को फटाक से चेक करो। जैसे वो लोग उस चीज को चेक करते हैं तभी ये कहता है कि ओए तुम में से किसी को जंप मारने की जरूरत नहीं है, जंप मारने वाला बंदा मैं हूँ, मेरा प्लान एकदम से परफेक्ट था। और वो कहती है कि मानेबू इसने जो कहा है वो सच है। तभी हमारा मानेबू कहता है एक मिनट, गेम यहीं पे बंद होता है, गेम बंद, गेम बंद, गेम बंद। और जो बंदा नेक्स्ट राउंड में जाएगा और जो बंदा ये गेम हार चुका है उसका नाम है यूइची। यूइची ने मुझसे एक झूठ बोला था और वो झूठ को हमने कंफर्म कर लिया है। सब लोग बोलते तुमने कौन सा झूठ बोला था, और वो कहता है कौन सा झूठ मैंने बोला था <laughs> मैंने कौन सा झूठ बोला था। वेल अभी जब कंफर्म हो ही चुका है तो मैं तुम्हें बता भी सकता हूँ। ऐसा बोल के वो आगे बढ़ता है और कहता है कि जो झूठ मैंने तुमसे कहा था वो ये था कि येलो बॉय ने किसी को भी नहीं मारा है, वो नोट मैंने लिखा था, किसी इंसान को जिसने मारा है वो मैं हूं, मैंने किसी को मारा है। और ये बोल के वो आगे बढ़ता है, मैंने तुम लोग से हजारों सीक्रेट छुपा के रखे क्योंकि मैं नहीं चाहता कि हमारी दोस्ती कभी खराब हो, मैं कोई अच्छा इंसान नहीं हूं, मैं एक हॉरिबल पर्सन हूं। ऐसा बोल के वो कहता है कि मैं ही वो इंसान हूं जिसने किसी को मारा है, और तो और एक को नहीं, मैंने तीन लोग को मारा है, मैं असल में एक सीरियल किलर हूं और मेरे पास कोई रीजन भी नहीं था उन्हें मारने के लिए। ये सुन के सब लोग शॉक होते हैं, भाई ये क्या हो रहा है। और वो बोलता है कि अब थर्ड गेम में मैं अकेला ही जाऊंगा। ऐसा बोल के यहाँ पे खड़ा होता है। वो कहता है चलो कम से कम मेरे दोस्त लोग सेफ तो है, मेरा ये प्लान आखिर कामयाब हो गया, भले ही मैं खुद को सैक्रिफाइस कर रहा हूँ लेकिन मैं खुश हूँ। वो कहता है कि मैं इस पूरे गेम को डिस्ट्रॉय करने के लिए यहाँ पे आया हूँ, तो मोदाची गेम, ये गेम को मैं डिस्ट्रॉय करके रहूंगा, समझा ना मानेबू। अब मैं जा रहा हूँ नेक्स्ट राउंड में। ये सुन के मानेबू गुस्सा होता है, आह तो तू हमें डिस्ट्रॉय करेगा बेटा, तुझे पता है ना कि तू क्या है, यूइची तुम एक किलर हो। ये सुन के सब लोग उसके बारे में अंडरस्टैंड बात करना स्टार्ट करते हैं, भाई मैं एक किलर के साथ दोस्त था, ओ माय गॉड ये ऐसा कैसे हो सकता है। ये सब चीजें उसके दिमाग में आती रहती है। वो कहते हैं चलो ठीक है, कोई भी रीजन हो या ना हो बट मैं ऐसा ही हूँ। फिर इसके बाद में चश्मिश और तो येलो बॉय के बीच झगड़ा होता है क्योंकि वो उसके फादर के बारे में बोलता है और यहाँ पे सब लोग एकदम रोने लगते हैं। हमारी ब्राउन गर्ल रोती है, कहती है मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। आई मीन बहन, यहाँ पे तुम्हारा दोस्त मरने वाला है और तुम बोल रहे हो घर जाना है, क्या बात हो रही है। हमारा मेन कैरेक्टर बोले चलो ठीक है, चलो कम से कम मेरे दोस्त लोग सेफ तो है, अभी मैं नेक्स्ट राउंड में अकेले ही कूद के जाऊंगा। ऐसा बोल के वो आगे निकलता, बोलते मुझे दोस्तों की जरूरत थी भी नहीं वैसे भी, ठीक है तुम लोग निकलो यहाँ से। वेल अब मैं तुम लोग को मेरे साथ नीचे नहीं लेके जाऊंगा। ऐसा बोल के इन लोग को बाय कहता है और बोलते तुम लोग अपनी जिंदगी जी सकते हो, मैं तुम्हारे साथ बहुत खुश था और मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज दुनिया में पैसा नहीं मेरे दोस्त थे, बिकॉज मैंने मेरी मॉम से बहुत प्यार किया था और मैंने उनसे ये वादा किया था। वेल मैं अब चला अगले गेम के लिए। ऐसा बोल के वो आगे निकलने वाला होता है, जंप मारने वाला होता है वो कि उसी वक्त हमें चश्मे बोलता है एक मिनट रुको, तू अकेला नहीं जाएगा नेक्स्ट गेम में, मानेबू मेरे को भी एक सच कन्फेस करना है, मैंने झूठ कहा था। याद है मैंने पहले राउंड में कहा था कि मैं हमारी क्यूट गर्ल से प्यार करता था और मैं उसके प्यार में पागल था? नहीं, ऐसी ऐसी बात नहीं थी। मैं असल में जिससे प्यार करता हूँ वो तू है यूइची, तू ही मेरा क्रश है। ऐसा बोल के वो बोलता है कि मैं तुम लोग को प्रूफ भी दिखाऊंगा इसका। ऐसा बोल के वो अपना चश्मा निकालता है, भाग के जाता है हमारे मेन कैरेक्टर के पास और उसको किस करता है। भाई ये क्या है, ये बंदा असल में गे है, व्हाट? ऐसे बोल के दोनों मस्त जंप मारते हैं और एक साथ नेक्स्ट गेम में गिरते हैं। फिर हमें दिखाते हैं कि नेक्स्ट सीन में ये लोग नीचे जमीन पे गिरे हुए होते हैं और तभी हमारी गर्ल्स कहती कि भाई हम लोगों ने एक बहुत बड़े मॉन्स्टर को तो इग्नोर कर दिया, हम लोग बार बार देखते रह गए कि यूइची एक मॉन्स्टर है क्योंकि वो शांत बैठ के गेम को कंप्लीट कर रहा है, लेकिन ये चश्मिश बॉय भी कोई कम वम नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इसका पहला तोमोदाची गेम नहीं है, ये पहले भी एक बार तोमोदाची गेम खेल चुका है। ये सुन के सबकी हवा टाइट हो जाती है और अब इसके आगे क्या होने वाला है मुझे नहीं पता, लेकिन जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि इसका नेक्स्ट पार्ट मैं कल या परसों लेके आऊंगा जिसमें बाकी बचे हुए एपिसोड्स को मैं कवर करूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे comment करो ये वाला वीडियो कैसा लगा। वेल आज के वीडियो इतना ही, मेरा नाम है sasbekt और मैं तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।